इस्टुडेंट आज का टॉपिक है अपना आयोनाईजेशन एंथेल्पी क्या होता है बच्चों आयोनाईजेशन एंथेल्पी नेम से इंडिकेट है बच्चों आयन बनाना है यस बच्चों इस्टुडेंट सर जो लोग प्लस नहीं लिये उनके लिए क्या होगा अरे भाईया प्लस नहीं लिये हैं तो मैं chemistry express पर complete chemistry cover करवा रहे हैं न बचो जो plus पर नहीं आ पाई हैं किसी वज़ा से आपको chemistry express YouTube पर complete IOC cover हो रहा है ओके चलिए same content मिलेगा बच्चो चले बच्चो सेशन को continue करते हैं iionization energy this brand nam से indicate है बच्चो ion बनाना है अपके पास atom है ये मेटल है बच्चो ये मेटल है's form में इसको आपको किसमे convert करना बच्चो ion में convert करना है name से indicate है बच्चो ionization energy m गैस था बच्चो m प्लस में convert करना है बच्चो M guess था और आपको M plus में convert करना है Sir is there any difference between alpha and chemistry बच्चो एक बात सुनो न यास बच्चो एलफा एचीवर में आपका complete syllabus cover होगा यह जो हमारा plus course है इलफा एचीवर इसमें physics, chemistry, botany, eulogy, सब कुछ होगा बट chemistry express पे तो बच्चो chemistry cover करवा होगा न बट student यह मेरी guarantee बच्चो IOC आपको दोनों जगह सेम content मिलेगा चाहे बच्चो आप मेरा YouTube पर session देखे या plus course में देखे इवन student अभी मेरा offline batch भी कोटा में आएगा आप कहीं पे भी मेरी class लोग आपको बच्चो content सेम देंगे No difference, ओके चले बच्चो Yes, सिवानी बात के लिए हुई, सिवानी बात के लिए offline, YouTube, special या student master pro सब देखा बच्चो आपको सेम चीज मिलेगी, ओके चले Yes student, चले बच्चो अब अपन topic स्टार्ट करते है Ionization Energy इस्टोट नाम से indicate है, energy और enthalpy बच्चो, enthalpy and energy सेम ठिंग होता है Energy को बच्चो, thermodynamics में किस से repurgent करते है बच्चो, energy को अपन thermodynamics में, enthalpy से repurgent करते है यह M gas था M gas से बच्चो, आपने M plus gas बनाया Loss of electron किया इस्टोट एक बात बताओ, यह nucleus है क्या इस्टुडेंट नुक्लियस वैलेंस इलेक्टोन को क्या कर रहा है बच्चो नुक्लियस वैलेंस इलेक्टोन को अपनी तरफ अट्रेक्ट कर रहा है और आप लॉस कर रहे हो लॉस ओप लेक्टोन बच्चो लॉस ओप लेक्ट्रोन रिजल्ट इन फॉर्मेशन ओप बच्चो लॉस ओप लेक्ट्रोन रिजल्ट इन फॉर्मेशन ओप के टाइम के एनायन बच्चो ये एटम था इस एटम से लॉस ओप लेक्ट्रोन किया है student gain of electron क्या होता है बच्चो gain of electron anion formation होता है loss of electron तो ionization energy क्या है बच्चो ionization energy को कभी-कभी sort में IPB कहते है student ionization energy को कभी-कभी क्या कहते है IP यह atom था इस atom से electron को बाहर निकाला है तो student इतना तो confirm हो गया ionization energy energy required to remove loosely hold electron student nucleus इसको attract कर रहा है बच्चो nucleus outer electron को attract कर रहा है और आप loss कर रहे हो student आप nucleus और इसके between लगने वाले attractive force को minimize कर रहे हो बच्चो मेरी बात समझे आप nucleus और इसके between जो attractive force है उसको तोड़कर atom से electron को बाहर निकाल रहे हो तो बच्चो ionization energy कैसा process है ionization energy बच्चो release है के absorb है बच्चो chat box में reply करो ionization energy बच्चो कैसा process है release के absorb तो student यह atom था atom से loss of electron student कोई भी question बूचता हो comment box में बच्चो answer reply करे ionization energy very good प्रवजोत absorb होगा okay absorb होगा endothermic process है बच्चो अब student ionization energy क्या है energy required बच्चो energy required to remove loosely hold electron student यह मेरे पास na gas है बच्चो यह मेरे पास na gas है इसको मैं na plus gas में convert कर रहा हूँ तो student sodium का formula है 281 तो student आप किसी atom से कौन सा electron बाहर निकालोगे क्या student पहले cell का electron निकालोगे क्या close to nucleus निकालोगे तो इतना तो confirm है ionization energy loss of electron वो भी loss of electron कौन सा loosely hold electron क्या student concept के लिए हुआ बच्चो concept के लिए हुआ loss of electron बच्चो कौन सा है loosely hold electron और loosely hold electron कौन से होते है outer cell के electron होते है valence cell के electron होते है student एक answer दो sodium का formula 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 बच्चो sodium का ये formula है तो student आप sodium का कौन सा electron निकालोगे ये sodium का congregation है बच्चो sodium का कौन सा electron निकालोगे first cell का के second cell का के third cell का बच्चो ये sodium है 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 बच्चो sodium का very good निलम outer cell electron बच्चो एक तो answer दो क्या outer cell electron away from nucleus है के नहीं बच्चो ये पहला cell है ये दूसरा cell है ये तीसरा cell है जो outer cell electron होता है बच्चो जो outer cell electron होता है वो loosely hold electron होता है तो student loosely hold electron को बाहर निकालने के लिए जो energy चाहिए तो student ionization energy क्या है required है और loosely hold electron है बच्चो एक very important बात अगर मैं ये reaction देता हूँ बच्चो na solid convert into na plus gas तो student ये reaction क्या this reaction is ionization energy yes क्या no बच्चो na solid convert into na plus gas क्या this reaction ionization energy yes क्या no student इस reaction में भी loss of electron हो रहा है बच्चो इस reaction में भी loss of electron हो रहा है बच्चो इस reaction is not ionization energy बच्चो ये reaction ionization energy नहीं है actually यहां पर solid लिखा है बच्चो ये reaction ionization energy ये बात wrong बच्चो ये ionization energy नहीं है very good नवनीत actually student ये solid है बच्चो ये solid है इस solid को अगर आप ये process करते हो तो बच्चो इस solid को सबसे पहले any gas में convert करना पड़ेगा then इधर बेजना पड़ेगा बच्चो concept के लिए हुआ student metal solid है बच्चो इतना तो कनपौम है sodium solid में बहुत सारे atom metallic bonding से bonded है बच्चो any solid लेते हो तो बहुत सारे atom metallic bond से है तो इस metallic bond को break करोगे sublimation energy चाहिए then ionization energy बच्चो आंसर दो ionization energy जे property of bonded atom के isolated atom बच्चो chat box में reply करो ionization energy जे property of bonded atom के isolated atom student इतना तो कनपौम है loss of electron है बच्चो कोई भी question पोच्चता हो न chat box में reply करो very good दिया अपड़ना गौरा this is जे property of isolated atom actually any solid में atom are bonded by metallic bond तो बच्चो point clear हुआ बच्चो concept clear isolated gas atom होना चाहिए बच्चो solid atom नहीं होना चाहिए isolated gas atom ये metal solid है बच्चो metal solid है यह metallic bond है तो इस bond को break करके आपको यह करना पड़ेगा बच्चो अंसर दो क्या this reaction ionization energy true के false बच्चो ये reaction ionization energy true के false x2 convert into x plus gas यहां मैंने already gas लिया है क्या this reaction is ionization energy very good प्रभजोत बच्चो ये reaction ionization energy नहीं है यहां मैंने gas तो लिया है बट student यह x2 gas है इस bonded gas है बच्चो concept के लियर हुआ बच्चो concept के लियर हुआ यह gas तो है बट bonded gas है और student x2 में covalent bond है और student आप इस bond को break करोगे आपको एक energy चाहिए bond dissociation energy student concept के लिया बच्चो concept के लिया यह gas था बट bonded gas था तो इस covalent bond को break करोगे बचो covalent bond को break करोगे तो कौन सा energy चाहिए bond dissociation energy और यहां कौन सी energy ionization energy तो student इतना confirm हो गया बचो यहां solid metallic bond है student यहां कैसा bond है metallic bond और यहां कैसा bond है covalent bond बचो यहां metallic bond यहां covalent bond metallic bond को break करोगे sublimation energy and covalent bond को break करोंगे bond dissociation energy बच्चों concept के लिए यहां metallic bond है in metal solid student in metal solid various metal atom bonded by metallic bond यहां atom are bonded by covalent bond तो student यह अब तो confirm हो गया बच्चों ionization energy जह property of isolated atom अब बच्चों बताओ electron cannot be removed from solid state बच्चों आप solid state से atom को remove नहीं करोगे अगर वो solid state है it has to be convert into gaseous form बच्चों अगर वो solid state है यह metal solid है तो बच्चों यह process ionization energy नहीं है student यहां loss of electron है बच्चों यह loss of electron है but this reaction is not ionization energy यह ionization energy नहीं है तो student metal solid को अगर आप यहां से यहां जाते हो तो student आपको first of all बच्चों concept clear हुआ बच्चों concept clear हुआ यह sublimation energy चाहिए then बच्चों ionization energy चाहिए student concept clear बच्चों ionization energy is a property of isolated atom okay this is a property of isolated atom in metal solid metallic bond break in metal solid metallic bond break okay अब student मैं आपसे एक बात करो student यह मैंने na gas लिया है बच्चों यह na gas लिया है अगर मैं ऐसे कहता हूँ या फिर student यह मेरे पास ab gas है ab gas है ab plus gas या फिर बच्चों helium gas है तो यह सारे process ionization energy है बच्चों यह all reaction क्या है i e बच्चों यह all reaction क्या है i e क्या student यह सारी reaction बच्चों क्या है i e इसको IE बोलो या IE1 same thing आपके उपर है डिपेंट बच्चों फर्स्ट इलेक्ट्रोल लॉस होता है तो इसको आप IE बोलो या IE1 एक ही बात है अब इस्ट्वेंट एक सिंपल आंसर दो ये सारे गैस तो है क्या isolated है के नहीं बच्चों inert gas तो वैसे ही atom फॉम में रता है बच्चों inert gas तो वैसे ही atom फॉम में रता है F2 molecule में था आपने उसको एप में बेजा sodium solid फॉम में था आपने बच्चों उसको gas फॉम में बेजा बच्चों concept के लिए हुआ ये सारे बच्चों isolated atom है एक आंसर दो बच्चों IE does not depend on बच्चों IE किस पर depend नहीं करेगा नमबर वन 2, 3, 4 नमबर वन साइज पर नमबर टू जैड इफ्रेक्टिव नमबर थर्ड बच्चों stable configuration नमबर फोर bond order इस्टुएंट चैट बोक्स में आंसर दो बच्चों IE does not depend on इस्टुएंट यह मैंने आपसे question पूछा है IE does not depend on सभी स्टुएंट session को like करें एक बार जितने भी स्टुएंट session को attend कर रहे है बच्चों session को like करो IE does not depend on क्या बच्चों IE size पर depend करेगा इस्टुएंट एक small size large size उसके उपर depend करेगा काफी बच्चों ने correct answer दिया है IE does not depend on bond order इस्टुएंट आपको सोचिए एक size यह है बच्चों एक size यह है और एक size यह है इस्टुएंट बताओ अगर size large है तो valence electron loosely hold होगा के नहीं बच्चों एक तो size ऐसा है और एक size ऐसा है size जितना large होगा valence electron loosely hold होगा बच्चों concept के लिए हुआ बच्चों concept के लिए IE depends on size क्या IE जैड effective पर depend करेगा इस्टुएंट मुझे एक बात बताओ यह जैड effective है यह electron है अगर यह parameter जितना high होगा बच्चों यह parameter जितना high होगा electron कैसा hold होगा बच्चों एक बात बताओ जैड effective हाई होगा तो electron loosely hold के strongly hold बच्चों जैड effective जितना high होगा electron strongly hold होगा बच्चों अगर electron strongly hold होगा तो loss of electron क्या होगा बच्चों अगर जैड effective हाई होगा तो electron strongly hold loss of electron difficult होगा तो बच्चों IE size पे भी depend करेगा J foever sandy पर भी, stable confrigation पर क्या student bond order बच्चो मुझे answer दो क्या यह reaction ionization energy true क्या false क्या बच्चो this reaction ionization energy true thing dads student bond order होता है number of bond बच्चो bond order होता है number of bond yes बच्चो बच्चो bond order क्या होता है number of bond तो N2 में triple bond है बच्चो N2 में triple bond है ये reaction बच्चो bond dissociate, ये IE नहीं है बट student अगर मैं ऐसे देता हूँ, क्या student ये reaction IE है, बच्चो अगर मैं ऐसे देता हूँ, तो ये reaction बच्चो क्या है, IE है अब student answer दो क्या यहाँ bond order का कोई रोल है क्या बच्चो यहाँ bond order का रोल है, इतना तो कनफो में बच्चो ionization energy जे property of atom N से N प्लस में जा रहे हो bond order का कोई रोल ही नहीं है तो बच्चो IE does not depend on bond order, बच्चो chat box में reply करो, क्या ionization energy जे property of molecule के atom, बच्चो ionization energy जे property of molecule के atom this is a property of बच्चो atom, तो ionization energy does not depend on bond order, बच्चो ionization energy does, student यह question clear हुआ क्या बच्चो यह question clear हुआ IE does not depend on bond order, ओके, चले बच्चो अब अपन student एक topic पढ़ेंगे आगे for any neutral atom बच्चो कोई भी neutral atom है उससे ionization energy always endothermic process होगा, बच्चो ionization energy always कैसा होगा इस्टेंग मुझे एक बात बताओ आप atom lithium लो या sodium लो, या potassium लो किसी भी atom से loss of electron करो, बच्चो किसी भी atom से loss of electron करो यह सारे process बच्चो क्या होंगे absorb होंगे बच्चो यह सारे process absorb होंगे, ओके, बच्चो concept के लिए होगा, बच्चो concept के लिए है, आप कोई भी atom से loss of electron करोगे loss of electron, ionization energy always endothermic बच्चो अगर यह endothermic है, तो enthalpy के form में क्या होगा, बच्चो enthalpy के form में, यह चीज absorb है, बच्चो आप लोगों ने सुना होगा, इस्ट्वेंट आप तो उने सुना होगा, रिलीज energy को thermodynamics में negative form में लिखते हैं, बच्चो अगर energy release होता है energy release तो उसको negative form में लिखते हैं बच्च यह energy absorb है बच्चो concept के लिए सर्ण neutral क्यों लिखा, नमनीद कोई भी atom हो, नमनीद not from any atom, चाए atom हो या iron हो जनरल नमनीद अभी अपन बात कर रहे हैं, किसकी IE की बात कर रहे हैं बच्चो अभी just अपन IE1 की बात कर रहे हैं, बच्चो मेरी बात समझे, अभी just अपन किसकी बात कर रहे हैं, IE1 की ओके, बच्चो IE1 की बात कर रहे हैं, चाए IE1 हो या IE2 हो या IE3 Yes student Yes student चले बच्चों और नए student जो भी है वो सारदा सा टेलीग्राम चैनल जोइन करें बच्चों मेरा टेलीग्राम चैनल जोइन करो आपको क्लास का नोटिफिकेशन के साथ साथ PDF मिलेगा बच्चों PDF, MCQ सब कुछ बच्चों इस टेलीग्राम चैनल में मिलेगा जैसे ही क्लास खतम होता है बच्चों आपको क्लास का PDF MCQ सब कुछ बच्चों इस टेलीग्राम चैनल में मिलेगा नए student जो भी है वो टेलीग्राम चैनल को जोइन करें टेलीग्राम चैनल को बच्चों join करें ओके चलें अब strength ionization energy इसका unit क्या है बच्चो ionization energy का unit या तो electron volt per atom या फिर बच्चो kilo joule per mole या फिर बच्चो kilo calorie per mole strength ionization energy का unit जो unit energy का है वो ही unit बच्चो ionization energy का है बचो कंसर्ट के लिए बचो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या है एनर्जी की यूनिट क्या होती है बचो जो यूनिट एनर्जी की है वही आयोनाइजेशन एनर्जी की है किलो जूल पर मोल किलो कैलोरी पर मोल और एलेक्टोन गोल्ड पर एटाम बचो आयोनाइजेशन ए एनर्जी का जो युनिट है वो ही इसका युनिट है ओके अब एक वर्ड very important सक्सेसे आईउनिजेशन एनर्जी क्या बच्चो जानते हो वर्ड सक्सेसे आईउनिजेशन एनर्जी बच्चो इस कंसेप्ट को समझना यह M गैस था M से M प्लस बना फिर बच्चो M प्लस 2 बना फ के इस फैंट एम गैस है क्या लॉस्ट अप लेक्टरोन हो रहा प्रॉक्टों किसी एंटम से पहली बार लॉक्टोन लॉस होगा यह आई वन है यह आई टू है ये IE3 है, इस प्रोसेस को chemistry में कहते हैं, बचो सकसेसिव IE, बचो AI1, AI2, AI3, इस टुम๊ट कंसेट के लिए बच्चो ये atom था, आपने atom से loss किया है, बचो किसी atom से पहली बार loss होगा, IE1, AI2, AI3, बचो AI1, AI2, AI3, और इस प्रेट सकसेसिव IE का order, IE3 always greater than IE2 always greater than IE1 बच्चो ये order नीट में भी आ चुका successive IE always increase बच्चो concept के लिए बच्चो concept के लिए वहाँ successive IE बच्चो always increase always IE3 greater than IE2 and greater than IE1 बच्चो successive IE always increase अब why IE2 greater than IE1 बच्चो ऐसा क्यों होता है why IE2 greater than IE1 और IE3 greater than IE2 successive IE always ये है बच्चो देर इस नो एक्सप्चन बच्चो देर इस नो एक्सप्चन why IE2 greater than IE1 बच्चो कोई भी question पोस्ता हो न उसका answer दिया करो why IE2 greater than IE1 एक answer दो बच्चो atom के compare में बच्चो ये atom है ये katein है क्या atom के compare में katein small है के नहीं बच्चो atom के compare में katein small है यस बच्चो इस बच्चो अगर ये small है तो loss of electron क्या होगा बच्चो atom के compare में katein small है तो loss of electron difficult होगा बच्चो loss of electron difficult होगा अब इस्ट्वेंट एक answer और दो प्लस 1 के compare में प्लस 2 और small size का है के नहीं बच्चों प्लस 1 के compare में प्लस 2 और small size का है तो बच्चों IE3 का value और high होगा बच्चों successive IE always increase बच्चों successive IE always increase because electron loss from cation इस्ट्वेंट IE1 में electron atom से loss हो रहा है ये cation से तो बच्चों मैं एक line लिख रहा हूँ यहाँ पर IE2 always बच्चों IE2 always greater than बच्चों concept के लिए हुआ बच्चों IE2 always greater than IE1 because why IE2 greater than IE1 because electron lost from electron lost from cation having small size बच्चों electron lost from cation having small size so removal so removal of electron difficult so removal of electron difficult बच्चों concept के लिए हुआ बच्चों ये statement के लिए हुआ IE2 always greater than IE1 there is no exception student आप मुझे बताओ ये process है और student ये process है क्या student दोनों process में loss of electron है बच्चों ये भी loss of electron और ये भी loss of electron बच्चों इस reaction को कहते IE1 इसको कहते IE2 क्या student ये atom है और ये cation है बच्चों अगर ये small size है इस्टों अगर ये small size है तो removal क्या होगा इस्टों इतना तो confirm है atom के compare में ये small है loss of electron difficult होगा तो successive IE always increase बच्चों concept के लिए बच्चों concept के लिए हुआ successive IE बच्चों always increase because atom के compare में cation small है atom के compare में cation small है बच्चों अब एक answer दो बच्चों एक question पोच रहा हूं student IE3 बच्चों IE3 means electron lost from M plus 3 क्या ये बात true के false बच्चों IE3 IE3 means electron lost from M plus 3 ये statement बच्चों true के false yes student अनोब नेहा student IE3 है क्या IE3 में electron lost from M plus 3 yes मैंजीम बच्चों IE3 है electron lost from M plus 3 ये बात wrong है अब student मुझे एक answer दो ये IE1 है ये IE2 है IE3 है IE3 में electron बच्चों M plus 2 से loss हुआ था क्या student mistake पकड़ में आई बच्चों बच्चों जब atom से loss होता है बच्चों जब atom से loss होता है ये IE1 IE2 IE3 IE3 में electron बच्चों M plus 2 से loss हो रहा है student electron lost from M plus 3 ये बात wrong अब student में क्या लिखूं यहां पर बच्चों बच्चों बोलो IE3 means electron lost from M plus 2 M plus 2 अब student एक answer देना बच्चों IE5 means electron lost from बच्चों chat box में answer दो IE5 means electron lost from student कोई भी IE पूचता हो न Yes बच्चों IE5 का मतलब electron lost from Yes बच्चों काफी बच्चों ने correct answer दिया है electron lost from M plus 4 बच्चों IE5 means electron lost from M plus 4 क्या student concept के लिए है अब बच्चों एक बात बताओ ये NE है ये NE है ये IE1 है और ये IE2 है student इतना confirm है ये IE1 है और ये IE2 है अब बच्चों answer दो ये value 5 electron volt है बच्चों ये value 5 electron volt है तो IE2 का value क्या होगा बच्चों ये value 5 electron volt है तो बच्चों ये कितना होगा तो 10 होगा क्या 5 होगा क्या 2 होगा क्या बच्चों 50 होगा student chat box में reply करो बच्चों IE1 of NA is this बच्चों IE1 of NA is this नाव IE2 क्या होगा बच्चों IE2 क्या होगा yes student का ये बच्चों काफी बच्चों ने correct answer दिया है क्या student increase तो होगा क्या बच्चों ये दो answer कभी होंगे क्या successive IE बच्चों कभी pipe होगा ये value pipe क्या ये pipe होगा no, कम होगा no क्या बच्चों थोड़ा सा increase क्या abnormally increase बच्चों IE 2 increase तो हुआ बट आप देख रहे हो बच्चों abnormally increase बच्चों abnormally increase actually student इस sodium का formula था 3S1 बच्चों sodium का formula ये था क्या student ये formula inert gas system है के नहीं बच्चों inert gas system है तो abnormally increase होगा बच्चों concept के लिए होगा बच्चों बहुत अच्छा question IE 1 of sodium is this बच्चों IE 1 of sodium is this नाव IE 2 की value 10, 5 के 2 के 50 तो student इतना confirm होगया IE increases abnormally बच्चों ये abnormally क्यों होगा this is stable है बच्चों inert gas system extraordinary stable है बच्चों ये extraordinary stable है बच्चों concept के लिए student अगर system stable होता है तो loss of electron बच्चों difficult होगा अब बच्चों एक बात बताओ IE increases abnormally क्या बच्चों IE increases abnormally always क्या बच्चों IE increases abnormally always क्या बच्चों IE increases abnormally always no बच्चों IE increases abnormally when electron lost from yes बच्चों electron lost from stable inert gas configuration बच्चों जब stable inert gas configuration होगा बच्चों concept के लिए बच्चों concept के लिए IE increases abnormally when electron lost from stable inert gas configuration अब बच्चों एक answer दे न ये magnesium है इसको मैंने mg plus में भेजा ये mg plus 2 है ओके इस्ट्ट बताओ ये IE 1 है ये IE 2 है IE 1 IE 2 अब इस्ट्ट ये value 7 है बच्चों ये value 7 electron volt है तो ये value कितना होगा बच्चों ये 7 है क्या student इसको में कैसा रखो 15 के 7 के 5 के 85 बच्चों चैट बॉक्स में reply करो इतना तो confirm है बच्चों successive IE increase होगा अंसार A अंसार A गलत answer दिया है दिया ने correct answer दिया निया ने भी correct ओके बच्चों निशान्थ 85 नहीं आएगा अब बच्चों increase तो होना है इस्ट्रेंट ये 2 answer कभी होंगे बच्चों last के 2 answer कभी होंगे क्या बच्चों last के 2 answer होंगे ये 2 तो बच्चों कभी होंगे नहीं 7 और 5 तो कभी होंगे नहीं अब इस्ट्ट्ट ये formula कैसा है बच्चों ये formula 3S2 है ये formula 3S1 है क्या student ये system inert gas है क्या बच्चो increase तो होना है successive I always increase क्या बच्चो increase होगा क्या student 7 से abnormally increase करों क्या क्या बच्चो abnormally increase करें बच्चो abnormally increase possible नहीं है तो answer बच्चो क्या होगा 15 बच्चो concept के लिए है बच्चो question के लिए हुआ increase तो होना है बड़ बच्चो यह system inert gas नहीं है अब student answer दो यह मैंने यह चीज बनाई अब यह IE3 है क्या बच्चो यह value 15 है अब यह कितना होगा बच्चो क्या student यह 3S2 यह 3S1 और बच्चो आपको याद हो यह inert gas system है क्या बच्चो concept के लिए हुआ संदेप संदेप, नीम, पढ़ना everyone बच्चो concept के लिए बच्चो अब यह inert gas system है अब यह 15 है तो बच्चो यहां मैं 150 कर सकता हूँ क्या बच्चो abnormally increase किया के नहीं 15 से 150 बच्चो inert gas system तो student यह word neat के लिए star बच्चो यह word neat के लिए star I increases abnormally बच्चो I increases abnormally when electron lost from stable inert gas concentration बच्चो abnormally तब होगा जब inert gas system है क्या बच्चो यह inert gas system है बच्चो यह inert gas system है नो, ओके, चले बच्चो अब एक बात बताओ यह neon है और यह ऐसा है ओके, अब बच्चो मुझे आप एक answer दो यह I yes बच्चो बच्चो बहुत अच्छा question पोच रहा हूँ बच्चो यह neon था यह I1 है और यह I2 है इस्टुएंट यह formula 2s2 2p6 है यह formula 2s2 2p5 है बच्चो अब answer दो I2 कैसा होगा इस्टुएंट अब chat box में answer दो बच्चो इसके compare में I2 की value high होगी के low होगी बच्चो यह system inert gas है neon ऐसा है बच्चो neon ऐसा है अब neon प्लस ऐसा होगया I2 का value बच्चो यह जो भी value है इसके compare में I2 का value high होगा के low होगा कुछ बच्चे correct answer दे रहे है कुछ बच्चे correct answer दे रहे है low होगा यस अपड़ना ने low बताया दिया ने भी low बताया और बच्चो संदीप ने भी low इस्टुनेंट यह system देखो बच्चो यह I1 है यह I2 है यह stable है यह नहीं है तो बच्चो I1 के compare में I2 का value low होगा काफी बच्चे low answer बोल रहे हैं काफी बच्चे low answer बोल रहे हैं यह answer wrong है बच्चो जिन्हों ने भी low answer बोला था I2 का value low होगा यह बात बच्चो wrong है Actually student chemistry में successive IE always increase बच्चो concept के लिए बच्चो there is no exception यह भले stable नहीं है बच्चो यह stable नहीं है बट यह value इसके compare में बच्चो high होगा इस case में भी बच्चो IE 2 greater than IE 1 Actually बच्चो successive IE always increase बच्चो concept के लिए बच्चो there is no exception successive IE always increase Yes बच्चो अब तो कोई conclusion नहीं बच्चो अब तो कोई conclusion नहीं Yes अनसारी successive IE always increase ओके चले बच्चो अब एक answer दो क्या student इसके compare में neon plus small है के नहीं बच्चो अनी के compare में neon plus कैसा है बच्चो अनी के compare में neon plus small है बच्चो अगर ये small है तो IE का value क्या होगा high बच्चो successive IE always increase there is no exception इस्टुटेंट एक बात बताओ बच्चो ये any है और ये any plus है क्या student एक बात बताओ इन दोनों में से किसका IE ज़्यादा होगा बच्चो any और any plus इस्टुटेंट जब भी same atom होते है बच्चो जब भी same atom होते है तो configuration का कोई role ही नहीं है बच्चो जब भी same atom होते है तो इस्टुटेंट इतना बताओ इसके compare में ये कैसा है बच्चो मैं बान रहा हूँ ये 2S2 2P6 है ये 2S2 2P5 है बच्चो इसके compare में ये small है बच्चो concept के लिए बच्चो concept के लिए जब भी same atom हो तो बच्चो configuration का role ही नहीं है बच्चो जब भी same atom हो any और any plus बच्चो star example है अब एक answer दो बच्चो B E और B E plus बच्चो बेरिलियम का formula 2S2 ये 2S1 बच्चो answer दो किसका IE हाई होगा बच्चो किसका IE हाई होगा B E का होगा क्या B E plus का बच्चो बेरिलियम है 2S2 बेरिलियम प्लस है 2S1 इस्टुडेंट जब भी same atom हो बच्चो concept के लिए बच्चो जब भी same atom हो अब इस्टुडेंट answer दो copper 1 और copper 2 इस्टुडेंट ये d10 है बच्चो ये d10 है और ये d9 है बच्चो chat box में बताओ किसका IE है बच्चो ये d10 है ये d9 है बच्चो एक d10 और दूसरा d9 इसके compare में ये कैसा है इस्टुडेंट वेरी वेरी important बच्चो इस्टुडेंट ये IE का order है बच्चो concept के लिए बच्चो concept के लिए IE depend on stable configuration क्या बच्चो agree हो क्या बच्चो agree हो IE depend on stable configuration IE depend करता है बड़ जब आपके पास same atom है बच्चो जब same atom है तो configuration का कोई role नहीं है और successive IE बच्चो increase होंगे बच्चो जब भी same atom हो then configuration का बच्चो कोई role नहीं क्या इस्टुडेंट ये same atom है के नहीं बच्चो ये same atom है तो बच्चो configuration का कोई role नहीं successive IE always increase बच्चो जब भी same atom हो yes student ओके ना हो बच्चो factor कौन से factor है जो IE को depend करते हैं इस्टुडेंट मुझे एक बात बताओ IE inversely proportional to size बच्चो अगलीथियम sodium potassium rubidium cgm बच्चो down the group जा रहे हो क्या हो रहा है बच्चो down the group जा रहे हो size large हुआ size large IE लू बच्चो जितना size large होगा valence electron कैसा होगा इस्टुडेंट मुझे एक बात बताओ ये nucleus है ये lithium है ये इस्टुडेंट ये मेरे पास क्या है 2S1 ये 3S1 4S1 5S1 6S1 बच्चो ये lithium है और ये cgm है इस्टुडेंट 2S1 3S1 4S1 जितना size large होगा क्या valence electron loosely hold होगा बच्चो size large down the group size large आई लो बच्चो इस size large इस size large valence electron loosely hold बच्चो एग्री हो जितना इस्टुडेंट nucleus के close होगा बच्चो nucleus के close है तो loss of electron difficult होगा बच्चो अगर कोई orbital nucleus के close है loss of electron difficult होगा size large valence electron loosely hold बच्चो जितना size large होगा valence electron loosely hold होगा अब बच्चो एक बात बताओ यह lithium, sodium, potassium, rubidium, cgm अब श्ट्रेंट में इसकी जगह आपको यह दे रहा हो beryllium, magnesium, calcium, stransium, barium बच्चो concept के लिए यह first day group है यह second day group है और इस्ट्वेंट यहां में even fluorine, chlorine, bromine, iodine इस्ट्वेंट कोई सा भी group हो क्या बच्चो down the group size क्या होता है बच्चो down the group size large है इस्ट्वेंट 2s2, 3s2, 4s2 तो बच्चो down the group size large आई क्या होगा low student यह group first day है बच्चो यह group first day है this is second day this is halogen group even student में आपको यहां पर helium, neon, argon, krypton, gynon क्या बच्चो concept के लिए हुआ बच्चो जितना size large होगा valence electron loosely hold होगा बच्चो size large valence electron loosely hold therefore low energy required to remove electron ओके बच्चों concept के लिए एक बार नए बच्चे जो भी है एक बार नए बच्चे जो भी है session को like करें अनसारी दो मिनट वेट कर aluminium, helium अभी मैंने नहीं बताया है नए बच्चे जो भी है वो सारदा सर telegram channel join करो सारदा सर telegram channel join करो नमबर टू बच्चों effective nuclear charge नमबर टू बच्चों effective nuclear charge आई ए डारेक्ली परपोस्नल टू जैड इफेक्टिव बच्चों जितना जैड इफेक्टिव हाई होगा बच्चों आंसर दो बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन क्या बच्चों ये period है के नहीं बच्चों ये along the period जा रहे हो जैड इफेक्टिव क्या हो रहा है बच्चों along the period गए जैड इफेक्टिव हाई आप कुछ सोचो ये जैड इफेक्टिव है क्या बच्चों सबका outer cells है में बच्चों chat box में reply करो boron, carbon, nitrogen क्या बच्चों सबका outer cells है में boron, carbon, nitrogen boron 2P1, 2P2 2P3 बच्चों सबका outer cells है में ओके बच्चों outer cell सबका same है सबका outer cell बच्चों 2 है but along the period बच्चों जैड इफेक्टिव इनक्रीज ये parameter हाई होगा बच्चो सोचना अगर ये पेरामीटर हाई होगा तो कैसा होगा बच्चो इस दा जैड एफेक्टिव ये इलेक्टरो लि क्या बच्चो कंसर्ट के लिए हुआ, जितना ज़्यादा जयर्ड एफेक्टिव होगा, इलेक्टरॉन इस्ट्रोंग्ली ओल्ड होगा, लॉस उप लेक्टरॉन डेफिकर्ट, इस्टुडेंट आपकी चोईस है, बच्चो आपकी चोईस है, आप इससे करो या फिर बच्चो इससे, क्या इस्टुडेंट एलोंग दा प्रियर्ड, साइज डिक्रीज होता है, बच्चो एलोंग दा प्रियर्ड गए, तो साइज क्या होता है, डिक्रीज, इस्टुडेंट आप, आपकी चोईस बच्चो, आप जयर्ड एफेक्टिव से करो, या साइज से, साइज डिक तो बच्चों आपके पास चोईस होनी चाहिए कि आप स्टेट मेडिकल कोलेज में जाओगे क्या ओल इंडिया मेडिकल कोलेज में जाओगे बच्चों आपके पास चोईस होनी चाहिए इस तरह से बच्चों आपका नीट का स्कोर आना चाहिए कि जब रिजल्ट आ है तो बच्चों आंसर पे कोई प्राब्लम नहीं बच्चों मेरी गारंटी इस Chemistry Express पर बच्चों complete IOC कवर करेंगे अगर आपने बच्चों मुझे regular follow किया तो मेरी गारंटी बच्चों IOC perfect कवर करवाएंगे यहाँ पर एक एक टॉपिक बच्चों कवर करेंगे नोट ओनली प्रियोणिक टेबल बच्चों नोट ओनली प्रियोणिक टेबल सारे चेप्टर बच्चों डिटेल में कवर करेंगे सारे चेप्टर बच्चों डिटेल में कवर करेंगे ओके चले है अब श्क्रेंट मुझे एक मात बताओ greater is the Z effective if Z effective high बच्चो if Z effective high तो क्या होगा बच्चो अगर Z effective high if Z effective high then valence electron strongly hold बच्चो agree हो अगर Z effective high होगा तो बच्चो valence electron strongly hold so removal so removal difficult बच्चो removal क्या होगा difficult बच्चो जितना Z effective high होगा electron strongly hold होगा अब बच्चो मुझे एक answer दो ये मेरे पास magnesium ये मेरे पास क्या है बच्चो aluminum silicon phosphorus क्या student ये question भी period का है बच्चो ये question भी period का है aluminum silicon phosphorus period है और along the period बच्चो size क्या हो रहा है decrease बच्चो size decrease तो IE क्या होगा increase बच्चो जितना size decrease या फिर student आप वापिस इसको जैड effective along the period जैड effective increase तो बच्चो IE क्या होगा increase ओके अब student एक factor और discuss कर रहे हैं अपन बच्चो penetration power student एक answer तो बच्चो कौन sa orbital nucleus के ज़्यादा close है बच्चो कौन sa orbital nucleus के ज़्यादा close है S orbital के P के D student ये मेरे पास beryllium है ये boron है बच्चो एक answer दो इन दो में से small size किसकी है बच्चो इन दो में से small size बच्चो इन दो में से boron की size small है बच्चो boron की size तो small है फिर भी बच्चो आई बरिलियम का ही है एक्चोली बच्चो बरिलियम का फॉर्मला ये है और student इसका फॉर्मला 2S2 2P1 क्या student S orbital more close to nucleus है के नहीं बच्चो S orbital more close to nucleus है so removal क्या होगा difficult बच्चो आई वन और बरिलियम greater than boron student बरिलियम का S electron penetration more है more close to nucleus है बच्चो अगर ये more close to nucleus है तो removal difficult होगा बच्चो concept के लिए हुआ बच्चो एक बात बताओ boron की side small थी boron की side small थी boron का J defective high था फिर भी बच्चो IE beryllium का high है फिर भी IE बच्चो IE one of beryllium greater than boron बच्चो IE one of beryllium greater than boron जो reason बच्चो beryllium boron में वो ही reason बच्चो magnesium aluminium बच्चो concept के लिए जो reason बच्चो beryllium boron वो ही reason बच्चो magnesium aluminium बच्चो magnesium aluminium same reason बच्चो IE one of beryllium या magnesium greater than aluminium उसके पीछे दो रीजन है बच्चो उसके पीछे student दो रीजन है एक तो student, penetration of, बच्चो, penetration of S electron greater than P, बच्चो, एक तो penetration of S electron greater than P, दूसरा बच्चो, S sub-cell fully filled, क्या S sub-cell बच्चो, fully filled है के नहीं, student, यहां का S sub-cell fully filled है, क्या P sub-cell fully filled है, बच्चो, concept के लिए हुआ है, बच्चो, IE of beryllium greater than boron, उसके पीछे बच्चो, दोनो reason correct है, एक तो penetration, और दूसरा बच्चो, S sub-cell fully filled, second reason पर बच्चो, start लगाओ, जो reason beryllium boron है, वो ही reason बच्चो, magnesium, aluminium, जो reason बच्चो, beryllium boron है, वो ही reason बच्चो, magnesium, aluminium, अब बच्चो, एक बात बताओ, IE1 तो beryllium का high था, बट IE2, बच्चो, IE2 beryllium का low है, बच्चो, concept clear हुआ, second नहीं समझे, नमनीत मुझे एक answer दे, नमनीत मुझे पता, beryllium 2S2 stable है, 3S2 भी तो stable है, बच्चो, 2S2, 3S2, दोनों fulfilled है, जो reason beryllium boron है, बच्चो, वो ही reason, magnesium, aluminium है, बच्चो, concept clear, बच्चो, concept clear, student IE1 beryllium का high है, बट IE2 low है, अब बच्चो, IE2 करते ही, यह हो गया 2S1, यह 2S2, क्या student, अब यह system stable है के नहीं, बच्चो, concept clear हुआ, बच्चो, concept clear हुआ, IE1, बच्चो, beryllium का high था, बट IE2, बच्चो, boron का high है, अब student, यह stable चीज है, बच्चो, यह stable चीज है, ओके, यहस बच्चो, अर पे थोड़ा सा class, अभी 10 मिनट ओन लूँगा, 6.30 तक नहीं बच्चो, ओके, यहस बच्चो, इस topic को complete करेंगे, बच्चो, इस topic को complete करेंगे, ओके, बच्चो, class का time 1 hour, 1 hour 15 minute, बच्चो, topic को cover करेंगे, बच्चो, यहस student, अपन बच्चो, ऐसे नहीं करना है कि student time bound नहीं करेंगे, बच्चो, कभी 1 hour की जगह, 15 minute all लग गए, topic perfect होना चाहि बीच पे नहीं छोड़ सकते बच्चो ओके चले बच्चो अब एक बात बताओ student IE1 बच्चो magnesium और aluminium बच्चो magnesium aluminium किसका IE high है magnesium का अभी बच्चो magnesium का high है ओके stable है अब बच्चो IE2 की बात करोगे तो magnesium और aluminium बच्चो concept के लिए हुआ बच्चो चीज के लिए हुई IE1 तो बच्चो magnesium का IE2 की बात करें यह है 3S1 यह है 3S2 student concept के लिए बच्चो concept के लिए ओके यास बच्चो IE1 magnesium का high है बच्चो IE1 magnesium का high बट IE2 बच्चो aluminium का high है अब student एक very important question बच्चो beryllium boron carbon बच्चो beryllium boron carbon इसमें से student इसका formula 2S2 है इसका यह है और बच्चो इसका यह है student इसमें से stable कौन है बच्चो beryllium stable है बच्चो beryllium stable है क्या बच्चो beryllium का IE carbon से high यह बच्चो बच्चो very very important बेरिलियम स्टेबल है, बेरिलियम का आई बोरोन से जादा होगा, बच्चो बेरिलियम का आई बोरोन से जादा होगा, क्या बच्चो बेरिलियम का आई, very important, बच्चो कंसेप्ट के लिए हुआ, अब बच्चो एक बात समझना, लीथियम 2S1 है, ओके, अब बच्चो एक बात आई इंक्रीजेज रेगुलर्ली क्या बच्चों एलोंग दा प्रियर्ड आई इंक्रीजेज रेगुलर्ली बच्चों इंक्रीज तो होना है इस्टुएंट इंक्रीज तो होना है बट रेगुलर्ली इंक्रीज क्या बच्चों रेगुलर्ली इंक्रीज इस्टुएंट यह बच्चों इनके IE1 का order दो अब ये stable है बच्चों beryllium stable है तो ध्यान रखना बच्चों due to their stability बच्चों due to their stability इसका IE boron से ज़्यादा होगा बड कार्बन से ज़्यादा नहीं होगा बच्चों concept clear हुआ बच्चों concept clear हुआ beryllium का IE बच्चों due to their stability boron से ज़्यादा होगा बड कार्बन से ज़्यादा होगा बच्चों जो भी exception है beryllium boron ये adjacent member पर applicable होगे बच्चों ये stable है बड इसका IE बच्चों adjacent member से ज़्यादा होगा बच्चों IE exception of IE एक line लिख रहा हूँ बच्चों exception of IE consider for consider for adjacent element बच्चों जो भी exception है वो adjacent element पर applicable है बच्चों beryllium का boron से ज़्यादा होगा क्योंकि बच्चों कार्बन से नहीं होगा तो सबसे आगे कौन आएगा बच्चों chat box में reply करो सबसे आगे कौन आएगा yes बच्चों सबसे आगे कार्बन then कौन आएगा बच्चों final trend बताओ बच्चों then beryllium then boron then lithium क्या बच्चों concept के लिए हुआ क्या बच्चों question के लिए हुआ yes बच्चों बच्चों beryllium stable है beryllium का IE boron से ज़्यादा होगा carbon से नहीं होगा बच्चों अब एक question और पूछ रहा हूँ बच्चों IE1 का order बच्चों sodium, magnesium, aluminium, silicon इस प्वेंट एक answer दो ये question period का है along the period size decrease IE increase क्या बच्चों along the period IE increase regularly क्या बच्चों along the period IE increase regularly increase दो होगा अब बच्चों sodium का confrication क्या है बच्चों confrication आपको past आने चाहिए बच्चों confrication आपको past आने चाहिए थे लीथियम का formula 2S1 ये 3S1 है बच्चों आपको पार में ये 3S1 येस अरपेत गलत answer लिखा है अरपेत तुमने गलत answer लिखा है यस बच्चों यह 3S1 यह 3S2 यह 3S2, 3P1 और बच्चों यह 3P2 अब magnesium stable है बच्चों very very important क्या student अब तो concept के लिए हुआ बच्चों अब तो concept के लिए हुआ अर फेद magnesium stable है magnesium का I बच्चों due to their stability due to their stability इसका I, AL से ज़्यादा होगा but SI से नहीं सबसे आगे SI then MG, then AL then NA क्या बच्चों question के लिए बच्चों निशान्त, अर्पेद अब तो question के लिए हुआ बच्चों magnesium का IE due to their stability इसका IE, AL से ज़्यादा होगा बच्चों इसका IE, AL से ज़्यादा होगा तो student यह line NEET के लिए star word exception applicable for adjacent member बच्चों, verileum stable है इसका IE, BORON से ज़्यादा होगा कार्बन से नहीं बच्चों, verileum stable है यह BORON से ज़्यादा होगा बच्चों, magnesium stable है यह aluminium से ज़्यादा होगा silicon से ज़्यादा नहीं अब बच्चों, एक very important चीज डिसकस कर रहा हूँ बच्चों Stable Configuration ये चीज नीट के लिए बच्चों Very Very Important बच्चों ये factor deciding factor है 4 factor बच्चों Deciding क्या student आप जानते हो बच्चों S2 P6 D10 F14 बच्चों S subcell में किते एलेक्टरोन होते हैं बच्चों S subcell में 2 एलेक्टरोन F14 इनको कहते हैं fully filled और बच्चों मैं ऐसे लिखता हूँ S1 P3 D5 F7 बच्चों concept के लिए बच्चों इसको कहते हैं fully filled और ये half filled बच्चों जादा stable कौन होंगे half filled क्या fully filled इस ट्चों आप जानते हो ये P subcell है P subcell में 3 और मीटर होते हैं P X P Y P Z बच्चों ऐसे लिखता हूँ तो ये half filled हो गया और बच्चों मैं अगर ऐसे लिखता हूँ तो ये बच्चों कैसा हो गया full filled हो गया बच्चों concept के लिए हुआ बच्चों concept के लिए हुआ एक होता है half filled दूसरा होता है fully filled बच्चो इस्टेबल दोनों है फुली फिल्ड मोर इस्टेबल है अब इस्ट्वेंट एक very important बच्चो S1 को consider नहीं करते हैं बच्चो P3, D5, F7, S1 हाफ फिल्ड नहीं रता हैं ये थोड़ा सा ध्यान रखना बच्चो अब इस्ट्वेंट एक very important बात more energy बच्चो अगर कोई चीज इस्टेबल है तो उससे loss of electron क्या होगा बच्चो chat box में answer दो अगर कोई चीज इस्टेबल होती है तो उससे loss of electron क्या होगा बच्चो more energy required to remove electron remove electron from stable configuration बच्चो concept clear हुआ बच्चो more energy required to remove electron from stable configuration बच्चो अगर कोई चीज stable है तो उससे loss of electron बच्चो क्या होगा difficult होगा अब बच्चो मुझे answer दो इन दो में से small size किस की है बच्चो इन दो में से small size किस की है नाइ्ट्रोजन के oxygen बच्चो नाइट्रोजन oxygen में से small size किस की है बच्चो नाइट्रोजन ऑक्सिजन में से इस्मोल साइज किसकी है ऑक्सिजन की है बच्चो ऑक्सिजन की साइज इस्मोल है फिर भी आईज नाइट्रोजन का हाई है बच्चो ऑक्सिजन की साइज इस्मोल है फिर भी आईज नाइट्रोजन का हाई बड नाइट्रोजन में ये 2P3 है, ये 2P4 है, क्या बच्चो 2P3 हाफ फिल्ड है के नहीं, बच्चो 2P3 हाफ फिल्ड है, IE1 of nitrogen greater than oxygen, बच्चो IE1 of nitrogen greater than oxygen, because ये हाफ फिल्ड सिस्टम है, जो रीजन बच्चो, नाइट्रोजन अक्सिजन, वो ही रीजन बच्चो, फास्पोरा सल पर, बच्चो, कंसर्प्ट के लिए हुआ, बच्चो, कंसर्प्ट के लिए, जो रीजन बच्चो, नाइट्रोजन अक्सिजन, वो ही रीजन बच्चो, फास्पोरा सल पर, ये 3P3, ये 3P4, क्या बच्चो, कंसर्प्ट के लिए, बच्चो, मुझे एक आंसर दो, IE1 of nitrogen greater than oxygen, इसके पीछे reason, क्या student, penetration power का कोई रूल है, क्या, क्या बच्चो, penetration power का रूल है, क्या, क्या बच्चो, यहां पे भी P, P, penetration का बच्चो कोई रूल नहीं है, only a की रोल है बच्चो यहां जो reason है वो यह बच्चो half-filled half-filled piece of cell half-filled piece of cell is more stable बच्चो half-filled piece of cell is more stable बच्चो concept के लिए half-filled piece of cell is more stable ओके चले बच्चो अब इस्टोरेंट एक बात बताओ बच्चो IE1 तो nitrogen का high है but IE2 बोला है बच्चो IE1 तो अभी आप लोगों ने देखा बच्चो nitrogen का high था but IE2 बोले तो student very important यह और यह क्या बच्चो अब यह 2P3 है के नहीं बच्चो concept के लिए हुआ बच्चो concept के लिए हुआ IE1 nitrogen का high था but IE2 बच्चो oxygen का है यह 2P3 है बच्चो इस पार यह stable system है बच्चो यह stable system है अब एक चीज बताओ बच्चो student 1 अपने पास 15th ग्रूप है एक 16th ग्रूप है बच्चो एक 50th है और एक 60th है बच्चो एक nicogen ग्रूप है एक चालकोजन ग्रूप है बच्चो chat box में answer दो कौन से ग्रूप की small size है बच्चो कौन से ग्रूप की small size है nicogen के चालकोजन बच्चो small size कौन से ग्रूप की है बच्चो निशांत मनीश everyone बच्चो comment box में reply करो small size बच्चो किसकी है चालकोजन ग्रुप की है, ओके, क्योंकि along the period size decrease but student, निकोजन ग्रुप का फॉमला ये और ओक्सिजन ग्रुप का फॉमला ये, बच्चो answer दो, क्या NP3 NP4, बच्चो concept clear वा, बच्चो concept clear, IE of निकोजन greater than चालकोजन, बच्चो IE of निकोजन, जो रीजन बच्चो, नाइट्रोजन उक्सिजन वोई रीजन बच्चो phosphorus sulfur, बच्चो concept clear, बच्चो concept clear, IE of निकोजन greater than बच्चो चालकोजन, IE of निकोजन greater than बच्चो चालकोजन, ये 2P3 है ये 2P4 है, बच्चो ये, यस, और ये 2P3 बच्चों very very important, star चीज बच्चों और इस समय reason बच्चों एक ही है, हाँ फिल्ड P sub cell, हाँ फिल्ड P sub cell more stable, हाँ फिल्ड P sub cell more stable, यहाँ बच्चों अरपित class को अवर कर रहा हूँ, पांच मिनट में session अवर हो रहा है, बच्चों पांच मिनट में session अवर हो रहा है, ओके, चले है बच्चों, अब इस्ट्वेंट एक answer दो, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, बच्चों IE1 का order, बच्चों IE1 का order, इस्ट्वेंट मुझे एक answer देन बच्चों इधर जा रहे हो आप, along the period जा रहे हो, बच्चों along the period जा रहे हो, size decrease, IE increase, इस्ट्वेंट chat box में answer दो, क्या along the period IE increase, regular के irregular, बच्चों along the period IE increase होते हैं, बड रेगुलर के इर्रेगुलर बच्चो रेगुलर्टी नहीं है बच्चो रेगुलर्टी नहीं है वेरी गुड निशान बच्चो इर्रेगुलर्टी आएगी इंक्रीस तो होंगे अब इस्टुडेंट आंसर दो कार्बन का फॉमला 2P2 बच्चों ये 2P2, 2P3, 2P4, 2P5 क्या student इसमें से सबसे maximum IE1 क्या बच्चों इसमें से सबसे maximum IE1 nitrogen, yes के no बच्चों nitrogen half filled है, stable है बच्चों एक बात याद रखना nitrogen का IE बच्चों oxygen से ज़्यादा होगा बच्चों काफी student ने correct answer दिया है बच्चों nitrogen stable है बच्चों जो भी nitrogen का IE oxygen से ज़्यादा होगा सबसे आगे बच्चों होगा F, then N, then O, then C क्या बच्चों ये question clear हुआ क्या क्या बच्चों ये question clear हुआ nitrogen stable है बच्चों nitrogen का oxygen से ज़्यादा होगा कभी भी fluorine से नहीं बच्चो नाइट्रोजन का ओक्सिजन से ज़्यादा होगा, फ्लोरीन से नहीं, ओके, चले बच्चो, एक अच्छा कोश्चन और पोछ रहा हूँ बच्चो, इस्ट्वेंट नीट में IE2 आते हैं, फ्लोरीन, नाइट्रोजन, ओक्सिजन, कार्बन, बच्चो ये कोश्चन सम बच्चो मैंने फ्लोरीन, नाइट्रोजन दिया, मैंने प्रॉपर अरेंज नहीं किये, बच्चो मैंने प्रॉपर अरेंज नहीं किये, आपको इनको अरेंज करना है, ओके, अब बच्चो मैंने कोश्चन, IE2 पूछा है, बच्चो चैट बॉक्स में आंसर दो, IE2 मिन्स य्लेक्ट्रॉन लस्फ्रॉम क्या रहें पुछा है रहे लेक्ट्रोन लस्फ्रॉम क्या lle प्लस वन के टाइन तो है बट बच्चो प्लस टू के प्लस वन प्लस टू के प्लस वन प्लस वन ओके अब बच्चो कार्बन का फॉर्मला क्या था कार्बन पहले टूपी टू था अब कार्बन टूपी वन है ये टूपी टू है ये टूपी थ्री है ये टूपी फोर है बच् क्या स्टुडेंट एलोंग दा प्रियर्ड आई इंक्रीज रेगुलर्ली क्या बच्चों एलोंग दा प्रियर्ड आई इंक्रीज रेगुलर्ली बच्चों एलोंग दा प्रियर्ड आई इंक्रीज बट रेगुलर नहीं होंगे बच्चों इर्रेगुलर होंगे ओके अब बचो O 2P3 है, यह 2P4 है, बचो सबसे आगे क्या लिखो, बचो सबसे आगे, इन 4 बचो यह O stable है, 2P3 है, तो सबसे आगे O, then F, then N, then C, क्या बचो concept किलियर हुआ, बचो concept किलियर हुआ, बचो IE2 बोला, अब oxygen प्लस stable है, बचो due to their stability, IE of oxygen greater than fluorine, बचो सबसे आगे O आएगा, बचो सबसे आगे O आएगा, then F, then N, then C, क्या बचो यह question किलियर हुआ क्या, बचो IE2 इस्टार question नीट के लिए, F and O, C, ओके, ionization enthalpy student होता क्या है, student इतना तो पक्का है, यह M gas है, M से M plus, loss of electron, student किसी atom से loss of electron, यह process IE है, और IE के various factor, बचो IE के various factor अपन already discuss कर चुके है, याद आया, student various factor, factor affecting IE, number one, student अपने discuss किया था size, number two, jed effective, number third, penetration power, penetration power, और number four, stable configuration, तो student यह various factor अपने already discuss कर चुके है, बचो, यह various factor अपने अपने successive IE, याद आया, IE 3, IE 2, IE 1, successive IE, always यह trend होगा, बच्चो, successive IE का always यह trend होगा, यह भी discuss किया, और student ionization energy, क्या student, यह reaction ionization energy, क्या बच्चो, यह reaction ionization energy, metal solid convert into, student, इस reaction में loss of electron हुआ है, बच्चो, इस reaction में loss of electron हुआ है, क्या this reaction ionization energy, no, student, कोई भी question पूछे है न, बच्चो, answer दो, नवनीत, अपढ़ना, निशान, everyone, student, यह solid है, इतना तो confirm है, बच्चो, during ionization energy, atom gas form में होना चाहिए, कौन सी form में होना चाहिए, gas, यह solid form है, क्या student, इस बार में already gas दे रहा हूँ, बच्चो, इस बार में already gas दे रहा हूँ, क्या second reaction ionization energy, क्या बच्चो, second reaction ionization energy, बच्चो, second reaction ionization energy, student, first reaction तो solid थी, second gas है, बचो second guess है, फिर भी ये reaction ionization energy नहीं, yes student, ये reaction अभी भी ionization energy नहीं, क्योंकि student ये molecule है, बचो ये molecule है, अगर student आपको ऐसा दिया जाए, then this reaction is ionization energy, बचो concept के लिए, बचो concept के लिए, एक्जाम में question पूछा जाए, बचो which reaction is ionization energy, first, second के third, student ये three reaction है, अगर मैं इसकी जगह ऐसे देता हूँ, तो भी student ये last के दो process, बचो last के दो process ionization energy है, student last की दो reaction ionization energy है, starting की दो नहीं है, ओके, ये सारा कुछ basic fundamental बचो अपन cover कर चुके है, basic fundamental अब अपन cover कर चुके है, अब अपन को variation discuss करना है, बचो ionization energy का variation period and group में कैसे होता है, student अब बापन बात करें, बचो period की, student ये मेरे पास period है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, student along the period मूँ कर रहे हो, student इतना तो conform है, along the period, size क्या होता है, बचो along the period, student इसका formula 2S1, 2S2, 2S2, 2P1, number of cells है में, student along the period, size decrease होता है, बचो concept के लिए size decrease, जितना size small, तो student क्या होगा, बचो जितना size small, electron strongly hold होगा के नहीं, बचो जितना size small होगा, electron strongly hold होगा, loss of electron difficult होगा, तो student along the period, size decrease, therefore I increase, okay, बचो along the period, ionization energy increase होगा, but very very important बचो, क्या regular increase होगा, increase तो होना है, क्या student along the period, ionization energy increases, क्या regular increase, ये word बचो नीट के लिए important, ionization energy increases, irregular, बचो regular increase नहीं होगा, क्या को student मुझे answer देगा, irregularity कहा हैगी, बचो chat box में answer दो, along the period, ionization energy increase होती है, irregularity कहा हैगी, बचो, irregularity कहा हैगी, मनी, रिशीके, संधीप, एक बार सभी बच्चे सेशन को like करें, एक बार सभी student सेशन को like करें, यस बच्चों काफी student ने correct answer दिया है beryllium boron क्या बच्चों beryllium boron में क्या only बच्चों beryllium boron में बच्चो beryllium boron में no student एक तो beryllium boron along with बच्चो nitrogen oxygen along with बच्चो nitrogen oxygen ओके चले है student अब एक answer दो क्या student आप इनके confrigation मुझे बता सकते हो student lithium का confrication क्या है बच्चो lithium का confrication 2s1 यह 2s2 2p1 carbon 2p2 2p3 2p4 2p5 2p6 क्या student confirm हुआ बच्चो confirm हुआ क्या student अब आप मुझे इनके IE का order बताओ बच्चो इनके IE का order क्या student various second period के member है student beryllium का IE बच्चो chat box में answer दो beryllium का IE boron से ज़्यादा होगा क्या beryllium का IE carbon से ज़्यादा होगा क्या बच्चो beryllium stable है क्या ionization energy of beryllium greater than carbon बच्चो beryllium stable है क्या ionization energy of beryllium greater than carbon क्या greater than carbon, no, student nitrogen stable है, nitrogen 2P3 है, क्या ionization energy of nitrogen greater than fluorine, क्या बच्चो, ionization energy of nitrogen greater than fluorine, क्या ionization energy of nitrogen greater than fluorine, no, student इतना तो confirm है, in every period maximum IE किसके होते है, बच्चो, in every period maximum IE किसके होते है, along the period IE increase, in every period maximum IE, yes, chat box में answer तो बच्चो, in every period maximum IE, inert gas, okay, very good, प्रभ्जोत, नवनीत, in every period बच्चो, maximum IE inert gas है, क्योंकि inert gas बच्चो, 2S to 2P6 है, fully filled है, inner gas बच्चो, 2S to 2P6 है, fully filled है, extraordinary stable है, okay, चले बच्चो अंजल दो, in every period minimum IE किसके होंगे, बच्चो, in every period minimum IE किसके होंगे, in every period minimum IE, minimum IE किसके होंगे, yes, student, निशान्त, अपड़ना, chemistry, minimum, बच्चो, alkaline metal, बच्चो, इधर increase हो रहा है, minimum alkaline metal, इस्वेंट ये NEET का PY किसके होंगे, बच्चो, ये NEET का PY किसके होंगे, arrange various second period member, बच्चो, ये NEET का कुश्चन है, arrange this complete period, बच्चो, arrange this complete period in order of decreasing IE, तो सबसे आगे तो कौन होगा, नियोन, बच्चो, सबसे आगे तो कौन होगा, नियोन, नियोन के बाद में, क्या बच्चो, nitrogen का IE, फ्लोरीन से हाई होगा, क्या, नियोन के बाद में, फ्लोरीन, then nitrogen, then oxygen, then carbon, बच्चो, बरिलियम का बोरोन से जादा होगा, एक बात याद रखना, बच्चो, due to stability, बच्चो, due to stability, IE greater than adjacent member, बच्चो, एक बात याद रखना, बरिलियम का बोरोन से जादा होगा, कार्बन से नहीं, nitrogen का oxygen से जादा होगा, फ्लोरीन से नहीं, इस्ट्चो, ये question, NEET का PYQ है, in order of decreasing IE, क्या student concept clear हुआ, arrange various second period in order of decreasing IE, अब student एक बात बताओ, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, क्या student अब आपके पास answer है, student ये मैंने third period लिया है, बच्चो ये मैंने कौन सा period लिया है, third period, student इस बात का कोई रोल नहीं, बच्चो इस बात का कोई रोल नहीं, कि period second है कि third, बच्चो period second है कि third, same variation होगा, बच्चो इतना तो confirm है, along the period size decrease, IE increase, क्या student concept clear हुआ, क्या बच्चो concept clear, yes student, period second हो या third, answer पे कोई effect नहीं, क्या student आप इनके IE1 का order बता सकते हो, IE1 का decreasing order, yes student, जो गडबर, बच्चो जो गडबर, बेरिलियम बोरोन में हुआ था, वो मैगनीशियम अलुमिनियम में भी होगा, फास्पोरस सलफर में भी होगा, क्या बच्चो concept clear हुआ, बच्चो concept clear ह जो गडबर बच्चो, बेरिलियम बोरोन वो ही इधर, ओके, चलो student, answer दो, मैगनीशियम का फॉमला 3S2, ये 3S2, 3P1, और student, ये 3P3, ये 3P4, क्या student, फास्पोरस का IE, क्लोरीन से जादा होगा, क्या, बच्चो फास्पोरस का IE, सलफर से हो सकता है, क्लोरीन से नहीं, ओके, तो student आपको याद नहीं करना है, जो variation, बच्चों, जो variation second period में, ये second period है, student period second हो या third, answer पे कोई effect नहीं, बच्चों concept के लिए, बच्चों concept के लिए, ओके, अब बच्चों मैं final order लिख रहा हूँ, ये आरगन है, या क्या आएगा, आरगन, क्लोरीन, क्लोरीन, फास्पोरस, सल्फर, सिलिकन, देन मैगनिशियम, देन अलुमिनियम, देन सोडियम, student question के लिए हुआ, बच्चों ये question very important, arrange complete period in order of decreasing IE, ओके, अब student एक answer दो, बच्चों एक answer दो, इधर मैं लिए रहा हूँ IE, बच्चों यहाँ मैंने लिए IE, यहाँ लिया atomic number, बच्चों IE और atomic number में graph plot करें, क्या regular आएगा, क्या बच्चों along the period ये IE है, ये atomic number है, 3, 4, 5, 6, क्या student along the period IE increase regular, क्या graph ऐसा बच्चों straight line आएगा, क्या student graph ऐसा straight line आएगा, बच्चों एक बात बताओ, graph तो ऐसा नहीं आएगा, पीक position पर कौन होंगे, बच्चों chat box में answer दो, अगर अपन graph को plot करें, पीक position पर कौन होंगे, बच्चों graph में पीक position पर कौन होंगे, यह बच्चों मनीश, प्रतिमा, निशांत, everyone, यह बच्चों peak position पर कौन होंगे, inert gas, very good, बच्चों bottom position पर कौन होंगे, बच्चों peak पर तो और bottom पर यहास बच्चों bottom position पर कौन होंगे alkaline metal होंगे अब student अपने इस graph को proper बनाते हैं बच्चों कभी-कभी इस graph पर base question भी बनता है यहास student अब मैं आपको graph बता रहा हूँ 1 minute यहास student यहाँ मैंने lithium रखा है बच्चों यह lithium है यह beryllium है क्या boron टॉप पे रखूं क्या बच्चों lithium यह beryllium यह क्या boron टॉप पे रखूं नो बच्चों boron down में जाएगा क्या boron का IE lithium से भी कम कर दो क्या बच्चों boron का IE lithium से भी कम कर दो नो यह carbon है बच्चों यह nitrogen है क्या oxygen बच्चो नीचे रहेगा oxygen नीचे fluorine यहाँ पर fluorine बच्चो यहाँ पर neon यहाँ पर बच्चो concept clear बच्चो यह graph NCRT में दिया हुआ बच्चो यह graph NCRT में दिया हुआ IE और atomic number में graph plot किया तो बच्चो ऐसा आ रहा है graph peak position कौन है बच्चो पीक पर inert gas और bottom पे कौन है बच्चो पीक पर inert gas और bottom पे alkaline metal बच्चो पीक पर inert gas bottom पर alkaline metal इस्टोट एक answer दो chemistry में किसके IE ज़ादा होंगे S block के D block के P block बच्चो chemistry में किसके IE ज़ादा होंगे S block D block के P block high IE किसके होंगे बच्चो हाई आई किसके होंगे इस्ट्रेंट S, D और P आप खुद सोचिए बच्चो पोटेशियम, केलसियम, इसकेंडियम यह जैडेन और यहाँ पे बच्चो डेस डेस करके क्रिप्टोन आता है तो बच्चो यह S ब्लॉक है, यह D ब्लॉक है, यह P है, तो बच्चो along the period I increase, ओके अब इस्ट्रेंट एक very interesting question पोज रहा हूँ, बच्चो एक very interesting question IE2 का order IE2 का order बच्चो Magnesium, sodium aluminum, silicon इस्ट्रेंट यह question NEET के लिए star question है बच्चो, very important question है, carefully समझना बच्चो IE2 student एक बात को याद रख लो बच्चो chemistry में कोई भी question बनता है first of all, arrange them sodium, magnesium aluminum, silicon क्या बच्चो, proper arrange हो गया ओके, अरपेत one minute, question अपना IE2 पर बेस है, बच्चो question IE2 हो, या IE1 हो, बच्चो, question IE2 हो, या IE1, first arrange them, student यह proper arrange नहीं है, magnesium and sodium, तो बच्चो मैंने arrange किया, और मैंने IE2 बोला है, तो बच्चो IE2 means electron loss from atom के cation बच्चो, chat box में reply करो IE2 means electron loss from atom के cation electron loss from atom के cation IE2 है, atom के cation cation, cation में plus 2 के plus 1 बच्चो, cation में क्या होगा plus 2 के plus 1 बच्चो, cation में क्या होगा plus 1 होगा, ओके, चले बच्चो अब इस question को solve करते हैं अब student मुझे answer दो sodium का conflagration क्या है बच्चो, sodium का conflagration 3s1 था अब sodium, बच्चो, 2s to 2p6 हो गया बच्चो, sodium 3s1 था अब 2s to 2p6 हो गया, ओके बच्चो, sodium का formula ये था 3s1, एक electron loss किया 2s to 2p6 क्या आप remaining के configuration बता सकते हो student, configuration को find out करते समय time waste नहीं करना है बच्चो, आपको इसका मालूम पढ़ गया देन एक एक electron बढ़ा दो बच्चो, ये 3s1 ये 3s2 और ये 3s2, 3p1 बच्चो, ये 3s1 ये 2s2, 2p6 है 3s1, 3s2, 3s2, 3p1 ओके अब student एक very important concept बिल्कुल money is very important बच्चो, एक answer दो aluminum stable है क्या बच्चो, aluminum का IE silicon से ज़्यादा है क्या aluminum का IE phosphorus से ज़्यादा होगा क्या बच्चो, मैंने आपको class में कहा था जो भी system stable होते है उसके IE adjacent member से ज़्यादा है बच्चो, ये stable है इसका IE इससे ज़्यादा है क्या student chat box में answer दो nature गलत answer दिया है silicon का सबसे कम गलत answer दिया है अब बच्चो, मुझे बताओ sodium stable है जनरली stable के IE adjacent member से ज़्यादा होते है बच्चो, sodium stable है इसका IE adjacent member से ज़्यादा बच्चो, sodium का IE not only adjacent क्या student ये inner gas system है के नहीं बच्चो, ये system extra ordinary है इससे पहले बच्चो, मुझे एक बात बताओ student एक बात बताओ क्या magnesium का IE silicon से ज़्यादा होगा क्या बच्चो, phosphorus का chlorine से ज़्यादा होगा generally stable के IE बच्चो, generally stable के IE adjacent member से ज़्यादा होते है बच्चो, generally stable के IE adjacent से ज़्यादा होते है बट बच्चो, ये system extra ordinary है बच्चो, ये system extra ordinary है क्या बच्चो, ये system just like inert gas है के नहीं बच्चो, ये system just like inert gas है extraordinary stable है इसका IE सबसे maximum है अब एक सेकिंड इस example को छोड़ दो बच्चो इस example को छोड़ दो क्या आप remaining member को arrange कर लोगे बच्चो अगर आप इस example को छोड़ दो तो इन तीनों में से सबसे आगे कौन होगा बच्चो इस extraordinary को छोड़ दो तो सबसे आगे कोण होगा M-G-E-L के S-I क्या बचो M-G-E-L के S-I इस्ट्रेंट इस सोडियम को छोड़ दे बचो सोडियम को लीव कर दो तो सबसे आगे कौण होगा M-G, sorry A-L होगा मझो, M-G-E-L के S-I A-L activity Al के बाद में कौन आएगा? Bacchow, AL के बाद में कौन आएगा? Si, then mg. Bacchow, AL,SI, mg. और sodium सबसे आगे. Bacchow concept के लिए हुआ? Sodium आपने सबसे आगे क्यों रखा? Because of extraordinary stability. Bacchow, sodium आपने सबसे आगे क्यों रखा? Because of extraordinary stability. Inert gas system. Bacchow, जब कभी inner gas system होता है, कभी inert gas system होता है IE very high होता है एक question पूछ रहा हूँ बच्चो IE का decreasing order एक neon है, एक beryllium है एक helium है, एक nitrogen है बच्चो chat box में reply करो इन चारों में से maximum किसका होगा neon, beryllium, helium nitrogen, बच्चो इन चारों में से maximum किसका होगा student आपको जो chemistry chemistry express में IOC का level है ना बच्चो, student आप regular रहिए, IOC बच्चो बहुत best level का cover करेंगे अपढ़ना गलत answer दिया है, अपढ़ना गलत answer दिया है, money's गलत दिया है, यस बच्चो तो student इतना तो confirm है, बच्चो कोई भी question करो first of all arrange beryllium, dash dash nitrogen dash dash neon बच्चो concept के लिए है, बच्चो first of all कोई भी question solve करें, just arrange them, beryllium, boron, nitrogen ये, student इतना तो confirm है, in every period maximum IE किसका होगा बच्चो इतना तो confirm है in every period, maximum IE, inert gas बच्चो maximum inert gas है और इन दो में से down का group decrease होगा बच्चो इधर IE increase हो रहा है इतना तो confirm है, बच्चो down the group decrease, तो सबसे आगे कौन होगा, बच्चो IE का order क्या हैगा, सबसे आगे बच्चो helium, then neon, okay अब student, beryllium है 2S2, ये है 2S2 2P3, बच्चो answer दो beryllium है 2S2 ये 2S2 2P3 है student, student ये half field है, ये full field है बच्चो ये half field है ये full field है yes student, अब student beryllium कितना भी full field है beryllium का बच्चो boron से ज़्यादा होगा, क्या carbon nitrogen से होगा, क्या बच्चो, beryllium का ध्यान रटना, बच्चो beryllium का boron से ज़्यादा होगा carbon nitrogen से नहीं क्या student, ये question clear बच्चो ये question clear हुआ बच्चो यह question clear हुआ okay, beryllium का boron से ज़्यादा होगा, उससे नहीं होगा okay, अब student एक answer दो अब अपन बात करें बच्चो group की बात करें down the group जाते हो तो student क्या होता है यह lithium है, यह sodium है यह potassium, rubidium, cgm down the group गए तो बच्चो size क्या हुआ, large तो IE क्या हुआ, decrease इस्ट्वेंट यह बच्चो इस्ट्वेंट एक मिनट प्रभजोत वेट कर na plus और ne plus तो भी na plus का जादा होगा तो भी na plus का जादा होगा, okay बच्चो down the group जा रहे हो यह 2s1 है, यह 3s1 है 4s1 है, 5s1 क्या student valence electron away from nucleus हो रहा है के नहीं बच्चो down the group जा रहे हो valence electron away from nucleus हो रहा है size large, IE low not only A बच्चो not only A अगर आप इसकी जगए यह group लेते हो B, M, G B, M, G, C, A, S, R, B, A बच्चो concept के लिए बच्चो concept के लिए group फस्टे हो या second A बच्चो group फस्टे हो या second A down the group यह मेरे पास nucleus है student यह 2s1 है यह 3s1 yes बच्चो student आपको सोचो एक 2s1 दूसरा 6s1 क्या valence electron loosely hold है के नहीं क्या बच्चो valence electron loosely hold है सभी student जो भी student नहीं है बच्चो सारदा सा telegram channel जोइन करें इस telegram को join करो बच्चो आपको class खतम होते ही pdf मिल जाएगा आज के session का बच्चो pdf मिल जाएगा class hour होते ही और मेरी सारी youtube की session का link भी मिल जाएगा और भी कोई information बच्चो सारदा सा telegram channel को join कर ले class खतम होते ही बच्चो pdf along with mcq और student अपने group में जो भी है आपके friends उनको share करें या सिवानी, मनी, निशान बच्चो आपके group में जो भी है आपके friends में जो NEET और JEE की तयारी करते हैं उन्हें बच्चो 5 p.m IOC के लिए बच्चो क्या दो ताकि उनका भी बच्चो IOC अच्छा हो जाएगा मेरी guarantee बच्चो पिछले 10-15 dates से अपन class ले रहे है 10-15 dates से बच्चो अपन regular class ले रहे है और IOC आपका बच्चो perfect हो जाएगा बस आपको regularty रखनी है मैं देख रहा हूं बच्चो काफी student regular session को attend करते हैं जो नए बच्चे है वो थोड़ी सी recorded class देख लो जो recently बच्चो फोलो कर रहे हैं मुझे वो थोड़ी सी बच्चो periodic table की 2-3 recorded class देख लेना ओके चले अब student एक बात बताओ ये थड़े ग्रुप है ये बोरोन aluminium, gallium indium, thalium student ये NCRT का question है बच्चो ये NCRT का question है very important बोरोन aluminium group है बच्चो बोरोन aluminium group है down the group गए size large, I low बच्चो aluminium, gallium indium, thalium down the group, I decrease होता है बच्चो down the group, I decrease होता है I of gallium greater than aluminium I of thalium greater than indium student ये NCRT का question बच्चो ये NCRT का question although I decreases down the group बच्चो, although I decreases down the group I of gallium greater than this I of thalium बच्चो, concept के लिए बच्चो, concept के लिए down the group, बच्चो, I decrease होता है बच्चो, gallium का इससे हाई thalium का इससे हाई बच्चो, इसके पीछे responsible है transition contraction बच्चो, इसके पीछे responsible कौन है transition contraction और इसके लिए responsible है बच्चो lengthy night contraction student इसके लिए transition contraction इसके लिए lengthy night contraction बच्चो, question के लिए अरपेत reason लिख राओ अरपेत one minute wait कोई भी heading example लेते है थोड़ा wait बच्चो, down the group, I decrease I of gallium greater than this student in this group two abnormality arises बच्चो, in this group two abnormality arises एक बात बताओ क्या down the group, I decrease हो रहा है के नहीं बच्चो, ये group है इस group में I regular decrease इस group में भी बच्चो, regular decrease क्या इन थड़े group I decreases regularly क्या बच्चो, इन थड़े group I decreases regularly No या बच्चो, रीजन है transition contraction या रीजन है बच्चो, length in Ide contraction अब एक बात बताना बच्चो carbon, silicon, germanium, SNPB बच्चो, chat box में answer दो इस group में minimum IE किसका होगा बच्चो, ये carbon family है इस family में बच्चो, minimum IE किसका होगा इस family में बच्चो, इस group में minimum IE किसका होगा इस प्रण, down the group IE decrease बच्चो, down the group IE decrease minimum IE किसका होगा यास बच्चो, minimum IE किसका होगा यास, निशान्त ने answer दिया PB क्या बच्चो कार्बन कभी मिनिमम होगा क्या, बच्चो कार्बन, सिलिकन, जर्मिनयम, डाउन द ग्रुप, IE decrease, बच्चो strict, very very important, यहां तक, बच्चो, टाउन द ग्रुप, size large, IE decrease, but बच्चो, very important, IE of Pb, बच्चो, IE of Pb, greater than SN, this is due to बच्चों, again lengthenide contraction बच्चों, concept clear, very very important बच्चों, IE or PB greater than SN, in fourth group, बच्चों, in fourth group minimum IE, SN का होगा होना था minimum बच्चों PB का बच्चों होना था minimum PB का but IE, बच्चों, SN का minimum होगा IE or PB greater than SN this is due to lengthenide contraction, बच्चों, इन दोनों के पीछे, इस्ट्वेंट यहां जो है बच्चों, इन दोनों के लिए responsible कौन है, lengthenide contraction, बच्चों, lengthenide contraction, ओके, अब इस्ट्वेंट एक बात बता रहा हो, बहुत अच्छा इस्ट्वेंट एक बात बताओ, down the group जा रहे हो क्या बच्चों, gallium, aluminium clear होगा, बच्चों, यह boron aluminium, gallium यह 2s to 2p1 बच्चों, यह 3s to 3p1 और यह 4s to 4p1 इस्ट्वेंट, aluminium से gallium गए, down the group गए, down the group, बच्चों IE decrease होना था, but IE of gallium greater than this क्या student यहाँ पक्का d block है के नहीं बच्चों, आप खुद सोचो, यहाँ से यहाँ जा रहे हो, क्या after 4s, क्या बच्चों, after 4s, electron, 4p में जाएगा क्या d में तो student, aluminium, gallium में जो गडबड आया, उसके लिए responsible है बच्चों, transition contraction, बच्चों concept के लिए, बच्चों concept के लिए, down the group IE decrease, but IE of gallium greater than this, this is due to, बच्चों, transition contraction यहाँ पिर student, यह 13 है, यह 31 है बच्चों, मुझे answer दो, आपको याँ दो, Z effect is equal to Z minus sigma, बच्चों Z effect is equal to Z minus sigma aluminium से gallium Z increase, बच्चों answer दो, जब aluminium से gallium जा रहे हो, बीच में D electron आ रहे है, और आपको यादो बच्चों D electron का sliding poor होता है, बच्चों chat box में reply करो, अगर यह चीज पूर, तो Z effective कैसा होगा बच्चों, जब aluminium से gallium जा रहे हो, बीच में D electron आ रहे है, D का sliding poor है, student sliding poor then Z effective high और बच्चों, जब Z effective high होता है, जब Z effective high होता है, तो I increase होते हैं, बच्चों concept के लिए हुआ बच्चों concept के लिए हुआ down the group I decrease बच्चों down the group I decrease, but gallium greater than this अब इस्ट्ट एक chat box में answer दो, यह थड़े group है बच्चों यह NCRT का question है, यह NCRT का question although I decreases down the group although IE decreases down the group gallium greater than this thalium greater than this this is due to transition and this is due to lengthenide contraction, और बच्चों जो reason इदर है, indium thalium वो ही reason बच्चों SN और PB में, ओके चले हैं, student अब एक बात बताओ बच्चों SC, Y, LA titanium, zirconium, halfnium बच्चों, very very important, star cheese neat के लिए, बच्चों star cheese neat के लिए, 4D, 5D group है, बच्चों 4D, 5D group है, but IE of 5D greater than 4D क्या student यहां बीच में lengthenoid है के नहीं बच्चों concept clear हुआ क्या बच्चों यह question बहुत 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 नीट में आता है, down the group IE decrease होते हैं, बच्चों down the group IE decrease होते हैं, but IE of 5D greater than 4D, IE of 5D greater than 4D, उसके लिए responsible है बच्चों lengthenoid contraction बच्चों बच्चों उसके लिए कौन responsible है, student down the group IE decrease, but IE of 5D greater than 4D, this is due to lengthenoid contraction, क्या यहां बच्चों very good monies, बच्चों monies ने दूसरा reason भी दिया, वो भी correct है बच्चों, अब student एक बात बताओ, यह 21, 22, यह 39, 40, क्या बच्चों यह 57, क्या यह 58, yes क्या no, बच्चों 39, 40 57, क्या 58, yes क्या no, student यहां पर 72 आएगा, अब बच्चों chat box में answer दो, Z effective equal to Z minus sigma, student यह चीज में आपको atomic size topic में cover करवा चुका हूँ, बच्चों यह चीज में आपको atomic size में बच्चों discuss कर चुका है, ओके, जिर्कोनियम टू हापनियम, Z increase by 32 unit, बच्चों जिर्कोनियम से हापनियम, Z increase by 32, यह से यहां, Z to increase हो गया 32, जब आप यहां से यहां जाते हो, तो बच्चों बीच में A4D आ रहे हैं, और A4D के silding पूर है, यह चीज पूर, तो Z effect हाई, यहस बच्चों बच्चों अगर Z effective हाई, तो IE क्या होगा, बच्चों IE directly proportional to Z effective, स्टुवेंट दू तू पूर silding, बच्चों दू तू पूर silding, Z effective हाई होगया, तो बच्चों IE क्या होगया, बच्चों due to poor shielding Z effective हाई तो बच्चों आई क्या होगी हाई तो one reason lengthenite contraction बच्चो one reason lengthenite contraction दूसरा reason बच्चों poor shielding of D and F electron so Z effective increases क्या बच्चों concept clear हुआ बच्चों concept clear हुआ poor shielding of D and F electron so Z effective increases okay yes student बच्चों down the group जा रहे है बच्चों down the group जा रहे हो IE decrease हो रहा है बच्चों down the group जा रहे हो IE decrease but IE of 5D greater than 4D IE of 5D greater than 4D okay अब student एक chat box में answer दो पूरी chemistry में maximum IE किसका है बच्चों पूरी chemistry में maximum IE किसका है Yes बच्चो पूरी केमेस्ट्री में मैक्सिमम आई और मिनिमम आई Student please, no comments only chemistry को बच्चो पूरी केमेस्ट्री में इतना तो गंकव own है बच्चो in every period आपको याद नहीं रखना है बच्चो in every period मैक्सिमम आई बच्चो inert gas के है तो क्या student answer neon दे दूं क्या जल्द बाजी में बच्चा क्या सोचता pre-end में IE increase down the group decrease maximum neon बच्चो ध्यान रखना पूरी chemistry में maximum कौन helium, okay, minimum किसका बच्चो minimum इधर IE increase, minimum alkaline metal है, और down the group decrease, क्या बच्चो concept clear हुआ, क्या बच्चो concept clear हुआ, maximum IE helium और minimum CGM अब बच्चो एक answer दो बच्चो एक answer दे न ये मेरे पास LI plus है और ये helium है बच्चो chat box में बताओ maximum IE किसका होगा बच्चो chat box में answer दो maximum IE किसका होगा LI plus और helium बच्चो LI plus और helium maximum IE सिवांगी, प्रभजोद yes, feeling, चाहत yes, बच्चो, yes yes, बच्चो निशान्त तुमारा answer गलत है, नवनीत तुमारा answer भी गलत है निशान्त नवनीत गलत answer है, बच्चो जनरली अपन क्या सोचते हैं, बच्चो जनरली अपन ये सोचते हैं, inert gas के IEI है, बच्चो जनरली अपन ये सोचते हैं, inert yes के IEI है but very important student क्या बोथ है वे same configation बच्चो LI plus student बात को समझना बच्चो LI plus और helium iso electronic है बच्चो LI plus और helium iso electronic है दोनों के stable configation है बच्चो दोनों के stable है वैसे बच्चो पूरी chemistry में maximum IE किसका था इसके थोड़ी दिर पहले मैंने आपको answer दिया था helium बच्चो थोड़ी दिर पहले मैंने आपको आंसर दिया था helium, helium maximum है बट बच्चों अभी मैंने LI प्लस और ये दिया, दोनों stable है, क्या student ये catein small size का है के नहीं बच्चों आपको यादो ISO electronic में catein बच्चों small size का होता है student concept clear बच्चों concept clear एक answer आप और दो बच्चों NA plus और neon student ये NCRT का question है बच्चों ये NCRT का question है NA plus and neon both have a stable configuration बच्चों NA plus and neon both have a stable configuration high IE किसका है yes, very good nature बच्चों दोनों के stable configuration है बच्चों दोनों के stable configuration है क्या बच्चों NA plus small size है के नहीं बच्चों ISO electronic में catein always small size के होते है बच्चों ISO electronic में catein always small size के होते है एक question और पूछ रहा हूं बच्चों IE का order student IE का order helium LI plus H minus और B plus 2 student answer दो इन चारों में से maximum किसका है अरपेद helium का Z effective ज्यादा होगा न नहीं होगा अरपेद अरपेद helium का Z effective क्यों ज्यादा होगा अरपेद एक बात बता न अरपेद मुझे एक बात बताओ Z effective equal to Z minus sigma होता है Z effective equal to Z minus sigma होता है अब student एक answer दो क्या системing दोनों में सेम है अर्पित concept के लिए हुआ बच्चो Z effective equal to Z minus sigma सब में 2 electron है सिलिडिंग तो बच्चो सेम है अब अर्पित answer दो Z किसका हई है अर्पित Z किसका हई है lithium का Z 3 इसका 2 lithium का Z हई है तो बच्चों lithium का Z effective हई है अर्पित concept के लिए अर्पित concept के लिए स्टुडेंट आपको इतना सारा करने की जर्वत ही नहीं सबसे पहला तो answer बच्चों क्या ये ISO electronic है के नहीं स्टुडेंट ये ISO electronic है सबके stability एक जैसी है क्या स्टुडेंट आप लोग इनके size का order जानते हो बच्चों ये ISO electronic है इतना तो कनपों में बच्चों ISO electronic में एनाइन लार्ज है बच्चों एनाइन लार्ज है और catea lion then helium then बच्चों ये ओके चलिए स्टुडेंट answer दो size का ये order ठीक है बच्चो size का order perfect है तो IE का order बच्चों concept clear बच्चों concept clear size का order बच्चों आप जानते हो तो IE का order reverse ओके अब इस्टुएंट एक question पोछ रहा हूँ बच्चों इस्टुएंट अब कुछ question करवा रहा हूँ इस्टुएंट इन question को करवाने से पहले एक छोटा सा question पोछूँँगा बच्चों N और N-3 बच्चों N और N-3 यह 2S to 2P3 है बच्चों यह 2S to 2P6 है बहुत अच्चा question है बच्चों इन दो में से high IE किसका है यस बच्चों अब अपनको 30 question करने हैं बच्चों वैसे काफी question इती देर से बच्चों मैं करवाई रहा हूँ आप लोगों को स्टुडेंट मेरी class में concept के साथ-साथ MCQ बहुत चलेंगे यस sir you are the best अरे दिपेंदर सिंग तनवर बच्चों आप लोग मेनत करिये यस student बच्चों N और N-3 इस्टुडेंट वैसे ज़्यादा stable कौन है यह half-filled है यह full-filled है बच्चों यह half-filled है यह full-filled है भले stable है इस्टुडेंट यह चीज stable है फिर भी maximum आई इसका actually बच्चों मैंने आपको class में क्या का था क्या student कल की class याद आई जब भी same atom होता है बच्चों जब भी same atom होता है configuration का कोई roll नहीं बच्चों जब भी same atom हो no need of configuration बच्चों जब भी same atom हो no need of configuration क्या बच्चों यह एनायन large size का है के नहीं बच्चों यह एनायन large size का है बच्चों मेरी बात समझें बच्चों very very important जब भी same atom हो आपको configuration देखने की जरुबत नहीं बच्चों एक chat box में answer दो यह मेरे पास क्या है neon है और neon plus है student मैं आपकी help कर रहा हूँ neon ऐसा है क्या student मेरी help को लोगे क्या बच्चों मैं आपकी help कर रहा हूँ मेरी help को लोगे क्या बच्चों मैं आपकी help कर रहा हूँ मेरी help लोगे क्या yes बच्चों neon 2s2 2p6 यह 2s2 2p5 बच्चों neon 2s2 2p6 ये 2S to 2P5 इतना confirm हो गया बच्चों बच्चों इतना confirm हो गया जब भी same atom हो configuration का कोई role नहीं है बच्चों जब भी same atom हो configuration का कोई role नहीं इसके compare में ये चीज़ small है ओके चले बच्चों अब एक question का answer दो which is correct order क्या बच्चों, lithium कभी इससे ज़्यादा होगा क्या बच्चों, lithium, beryllium ये तो period है along the period IE increase बच्चों, along the period IE increase lithium greater ये गलत क्या student मुझे answer दो ये isoelectronic है के नहीं बच्चों ये isoelectronic है isoelectronic है और isoelectronic में anion large होते हैं बच्चों, isoelectronic में anion large होते हैं, ये गलत इस question का answer correction है बच्चों, इस question का answer correction, third and four दोनों है ये तो ठीक है बच्चों student, ये along the period IE increase क्या बच्चों, chat box में answer दो, ये isoelectronic है के नहीं, बच्चों ये isoelectronic है, सबकी stability एक जैसी है, और बच्चों cation small, anion large है student, इस question का answer correction बच्चों, इस question का answer correction, third and four both, third and four both, ओके, चले बच्चों compare to the first IE बच्चों, compare to the first IE second IE क्या होगा student, ये मेरे पास M है इसको मैंने M plus में भेजा ये M plus 2 student, ये चीज IE 1 ये चीज IE 2 compare to the IE 1 IE 2 क्या होगा क्या बच्चों, negligible होगा क्या बच्चों, negligible होगा no, इतना तो पक्का है बच्चों successive IE successive IE always increase always increase तो बच्चों, negligible होगा नहीं same होगा नहीं क्या बच्चों, double होगा क्या ऐसी कोई value है क्या क्या बच्चों, successive IE double होता है क्या नो, तो बच्चों greater होगा, greater होगा बच्चों, successive I increase होगे, okay, double बच्चों कोई fix नहीं है, सिवांगी double होना कोई जरूरी नहीं है, increase होगे, कभी बच्चों normal increase होगे, कभी abnormally increase होगे, but बच्चों होगे increase, होगे increase बच्चों, कभी normally increase, कभी abnormally increase, मैं अभी बताऊंगा थोड़ी द इस्टुडेंट ये आपके पास configuration है which configuration है इस्टुडेंट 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 को कैसे अप्रोच करें बच्चो जब भी कोई question मिले ना first of all arrange एक मेरे पास बच्चो 3P3 है दूसरा 3P4 है तीसरा 3P5 है बच्चो चैट बॉक्स में answer दो ये question किसका है यास बच्चो इस्टुडेंट कुछ question बच्चो ये question period का है 3P3, 3P4, 3P5 इस्टुडेंट ये question period का है और एक मेरे पास और 3S2 है ओके क्या बच्चो 3S2 भी period है बच्चो ये जो 3S2 है बच्चो 3S2 के पास में कौन आता है बच्चो 3S2 के पास 3S2, 3P1, then 3P2, then 3P3 ओके इतना तो कनफॉर्म, एलोंग ता प्रियड आई इंक्रीज, बड़ बच्चो इर्रेगुलर इंक्रीज, ओके, अब 3P3 स्टेबल है, बच्चो वेरी इंपोर्टेंट, 3P3 का 3P4 से जादा होगा, 3P5 से नहीं, क्या बच्चो कंसर्प्ट किलियर हुआ, बच्चो कंसर्प्ट क अद्जेसेंट मेंबर से जादा होगे, बच्चो ये इस्टेबल है, इसका अद्जेसेंट मेंबर से उससे नहीं, क्या इस्टुएंट आप फाइनल ओर्डर बताओ, बच्चो सबसे आगे 3P3, then बच्चो आंसर दो, 3P3 के बाद बच्चो, sorry 3P5 के बाद 3P3, then 3P4, और फा पॉर्शन अच्छा है, which of the following है, second IP less than first, इस्टुएंट ऐसा कौन सा एलिमेंट है, जिसमें second IP less than first, बच्चो second IP less than first, अरे चाहां 3P3 से 3P4 जादा क्यों नहीं होगा, अरे बता तो दिया न 3P3 से 3P4, अरे बच्चो 3P3 हाप फिल्ड है न, क्यों कंप्यूज हो रहे हो, यह stable है न, कल की क्लास में बताया था, यास बच्चो, तो इस्टुएंट आपको इस एक्जामपल को सॉल करने की जर्वत ही नहीं, क्या बच्चो ऐसा कोई एक्जामपल है, जिसमें second IP less than first, बच्चो ऐसा chemistry में कोई एक्जामपल नहीं है, बच्चो आपको सॉल करने की जर् बत नहीं, because successive IE always increase, answer 4, ओके, यास बच्चो, इस्टुएंट क्योंकि second IP less than first, बच्चो यह नियोन है, यह नियोन प्लस है, यह ऐसा, अब इस्टुएंट आंसर दो, यह IE1 है, यह IE2 है, अब इस्टुएंट यह स्टेबल है, बच्चो यह स्टेबल है, यह नहीं है, कोई बात नहीं, बच्चो यह स्टेबल नहीं है, तो भी second IP हाई होगा, बच्चो सक्सेसिव IE always increase, बच्चो कंसर्ट के लिए, यह स्टेबल है, यह नहीं है, बट बच्चो सक्सेसिव IE always increase, there is no exception, तो बच्चो in which element IP2 less than IP1, answer 4, क्या स्टुडेंट यह question solve करने की जर्वत है, क्या क्या बच्चो question solve करने की जर्वत है, no, okay, अब बच्चो अच्छा question है, oxygen और fluorine, बच्चो question में given है, IE2, यह question आप solve करो बच्चो, oxygen, fluorine, IE2, बच्चो 10 मिनट सेशन और लेंगे, 10 मिनट और सेशन लेंगे बच्चो, और regular रहिए, और पूरा सेशन अटेंड करिए, मैं देखता हूँ, बच्चो, जब भी है न, सेशन जैसे-जैसे end होता है, तो student भाग जाते हैं, बच्चो, ऐसे exam में मुझे बताओ, बच्चो, exam 3 गंटे का है, और आप करे हो कि 2 गंटे के बाद में, sir, मैं तो थक गया, बच्चो, बच्चा कहता, sir, exam 3 गंटे का था, मैं मैं तो दो गंटे के बाद में थक गया, मैं तो अब physics का paper नहीं दूँगा, मैंने chemistry bio दे दी, अब physics मैं नहीं दूँगा, तो बच्चो, आपका काम क्या है, पूरा session attend करना है, बच्चो, पूरा session attend करिये, और थोड़ी regulatory रखिये, बच्चो, और ऐसा नहीं करिये, कि एक दिन session attend किया, दूसरे दिन नहीं, बच्चो, रेगूलर एंटी, जो regular रहेगा, बच्चो, उसको benefit मिलेगा, बच्चो, सारे topic interconnected है, आप जितना periodic table chapter, बच्चो, परफेक्ट करेंगे, बच्चो, आपने periodic table chapter, परफेक्ट किया, तो बच्चो, आपका IOC, परफेक्ट हो जाएगा, ओ IE2, सबसे पहले तो बच्चो, ये प्लस हो गया, ओक्चिजन 2P4 था, ये 2P3, 2P4, अब बच्चो, answer दो, क्या, ओक्चिजन stable है, बच्चो, ओक्चिजन stable है, तो student, oxygen की value high होगी, बच्चो, same तो होगा नहीं, बच्चो, same तो होगा नहीं, oxygen का value high है, क्या बच्चो, concept के XYZ, बच्चो, XYZ है, atomic number है, बच्चो, ये question आप solve करो, XYZ atomic number है, यस बच्चो, XYZ, atomic number कितने है, बच्चो, 19, 19, 37 और 55, student, आप मुझे एक answer दो, क्या student ये alkaline metal है के नहीं, सबी student को inert gas तो आती है, बच्चो, neon, argon, krypton, genon, बच्चो, 10, 18, 36, 54, तो student ये इतना तो confirm है, बच्चो, ये alkaline metal है, और student alkaline metal है, और group का question है, down the group size increase, तो बच्चो, IE क्या होगा, decrease, तो Z, क्या बच्चो, Z का high IE होगा, ये तो गलत हो गया, बच्चो, बच्चो, down the group IE decrease, क्या ionization potential increases, बच्चो, down the group decrease, ये have ionization potential, बच्चो, Y का ionization potential, in between X and Z, ओके, next question बच्चो, ये रहा, second IP, बच्चो, बहुत अच्छा question, second IP of which element is maximum, बच्चो, IE2 किसका maximum है, लीथियम, और student, ये मेरे पास nitrogen, oxygen, fluorine, बच्चो, second IP किसका maximum, IE2 बोला है, बच्चो, IE2, IE2 बोला है, यस, प्रभजोत, chemistry, express, बिल्कुल correct answer है, बच्चो, अब बच्चो मुझे बताओ, ये LI plus, ये ऐसा हो गया, okay, अब बच्चो मुझे answer दो, इसका formula कैसा हो गया, 1S2, 2S1 था, अब ये 1S2 हो गया, और ये 2P2, ये 2P3, ये 2P4, क्या student, ये system, inert gas system है के नहीं, बच्चो जब कभी inert gas system है, तो IE का value abnormally high, बच्चो concept के लिए, बच्चो concept के लिए, inert gas system बच्चो जब भी मिलता है, IE का value बच्चो abnormally high, तो सबसे high IE बच्चो किसका होगा, lithium का होगा, okay, अब student, क्या आप इनका order बता सकते हो, बच्चो lithium प्लस तो सबसे आगे, उसके बाद में कौन आएगा, बच्चो chat box में answer दो, lithium तो extraordinary stable है, आपने आगे कर दिया, उसके बाद में बच्चो क्या आएगा, यास बच्चो, very good, very good प्रब्चो, actually बच्चो और एप, क्या बच्चो और एप मैंसे, ओ, हाप फिल डैके नहीं, तो बच्चो ओ, एप, then बच्चो nitrogen, क्या student concept clear हुआ, बच्चो concept clear हो गया, very good, चलिए बच्चो, next question, तो student मैं आपको है न, chemistry express में, mcqb regular cover करवाऊंगा, अब बच्चो एक answer दो, एलकेलाई metal कौन से है, बच्चो, एलकेलाई metal कौन से है, student, ये IE1 है, ये IE2 है, value given है, बच्चो, एलकेलाई metal कौन है, student, मुझे एक बात बताओ, sodium, magnesium, aluminium, ये, student, एक answer दो, एलकेलाई metal के IE कैसे होते है, बच्चो, chat box में answer दो, एलकेलाई metal के IE कैसे होते है, low होते है, ओके, काफी बच्चो ने correct answer दिया है, very good, बच्चो, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा बच्चो, तो student, इधर IE increase, एलकेलाई metal जो है, बच्चो, उनके low IE है, क्या student, ये value low है बच्चो, ये value low है, ये value low है, अगर student, अपन question को और support करें, एलकेलाई metal के IE बन तो low है, बट IE 2 का value abnormally high, क्या बच्चो, IE 2 का value, बच्चो, concept के लिए हुआ, बच्चो, question के लिए हुआ, इनका IE 1 तो low है, बट IE 2 का value 520 से 7300, बच्चो, IE 2 का value abnormally high, याद करो student, ये अपने past question है, बच्चो, concept के लिए है, अभी तो student, आपको कह रहे हैं, बच्चो, जो भी नए student है, प्लीज, अब regular हो जाईए, अभी तो बच्चो, periodic table का basic part start किया है, आप देखते जाओ बच्चो, आपका inorganic number 1 होगा, अगर आपने regularity रखी, तो inorganic बच्च 3S1 है, ये 2S2, 2P6 है, क्या बच्चो, concept के लिए है, इनर्ड ये 520, क्या बच्चो, ये कितना होगा, इनर्ड के system है, तो ये value abnormally increase, बच्चो, ये value abnormally increase, बच्चो, concept के लिए है, बच्चो, IE1 तो low, बट IE2 abnormally increase, ओके, चलिए, ionization potential of isotopes, बच्चो, जानते हो isotopes, ये आपके पास H है, ये D है, ये T है, student, किसका atomic weight ज़ादा है, बच्चो, atomic weight किसका ज़ादा है, आप लोगोंने सुना बच्चो, ये proteum, ये deuterium, ये triterium, बच्चो, proteum, deuterium, triterium, ओके, काफी student correct answer दे रहे है, बच्चो, ये जो भी है, इनके atomic weight change है, बच्चो, atomic weight change है, क्या student, इन सबका Z1 है क्या, बच्चो, इन सबका Z1 है, अपड़ना गलत answer दिया है, अपड़ना गलत answer दिया है, I of isotopes remain same, बच्चो, इन सबका Z1 है, सबका configuration same है, और बच्चो, आपको यादो, Z effect equal to Z minus sigma, बच्चो, Z effect equal to Z minus sigma, बच्चो, Z सबका 1 है, और shielding 0 है, याद करो बच्चो, अगर single electron system था, उसमें सिगमा मेंने 0 बताया था, बच्चो, I of isotopes remain same, बच्चो, very very important, बच्चो, concept clear हुआ, सर, atomic mass का बता रहे थे, बच्चो, कोई बात नहीं, अपड़ना, no problem, बच्चो, IE को find out करने में, atomic mass का रोल नहीं है, बच्चो, IE को find out करने में, atomic weight और atomic mass का रोल नहीं है, IE of isotopes remain same, now next question, student, ये question बच्चो, आप करो, correct order of IE, बच्चो, एक बात बताओ, इन तीनों में से stable formula किसका है, बच्चो, इन तीनों में से stable configuration, बच्चो, stable configuration किसका है, CL- का है, बच्चो, chlorine का formula क्या होता है, chlorine का formula NS2NP5, बच्चो, chlorine का formula NS2NP5, ये बच्चो, NS2NP6, ये NS2NP5, और बच्चो, ये NS2NP4, क्या student, आपको इनका IE करना है, क्या configuration की need है क्या, क्या बच्चो, जब भी same atom हो, configuration नहीं, क्या बच्चो, answer दो, क्या student question clear, बच्चो, size का ये order, size का ये order, then IE का order opposite, बच्चो question clear हो गया, बच्चो question clear हो गया, okay, चले student, next question, इस्ट्वेंट ये देखो value, बच्चो ये value given है, 10, 15, 45, बच्चो मुझे बताओ, 45 dash dash, ये कौन सा element है, बच्चो 10, ये IE की value है, इस्ट्वेंट आप लोगोंने सुना बच्चो कभी, successive IE increase होता है, बच्चो successive IE increase होता है, 10 से 15, 15 से 45, बच्चो ये abnormally increase, बच्चो जिस समय ये value कितनी है, बच्चो ये value 2 है, तो valence electron 2, बच्चो valence electron 2, तो उसकी valency second है, बच्चो question clear हुआ, बच्चो आप खुद देखिए successive IE increase, अब बच्चो दो electron loss होने के बाद में, ये value abnormally increase आ रही है, बच्चो जिस समय value abnormally increase होई, अब बच्चो मुझे answer दो, 10, 15, 20, 30, 130, 150, 160, क्या बच्चो आप मुझे बता सकते हो, ये element कौन होगा, बच्चो मैं पोल दे रहा हूँ, बच्चो मैं पोल दे रहा हूँ, ये value given है, element कौन होगा बच्चो, sodium, number 2 silicon, number 3 aluminum, number 4 magnesium, बच्चो question के लिए, बच्चो question के लिए, very good, काफी बच्चो ने correct answer दिया, money, chemistry, express, रागवेंदर, yes बच्चो, yes student, बच्चो question के लिए, इस्ट्वेंट आप लोग देखो बच्चो, successive I increase हो रहे, क्या कही value बच्चो abnormally increase है क्या, इस्ट्वेंट 10, 15, 20, 30, 30 के बाद में 130, क्या बच्चो 30 से 130 abnormally increase, बच्चो question के लिए होगा, अभी तो regular increase हो रहा है, बच्चो 10, 15, 20, regular, 30 से 130 abnormally, अब count करो value, बच्चो अब कितनी value है, 1, 2, 3, 4, value 4, valence electron 4, बच्चो valence electron 4 किसके पास है, बच्चो valence electron 4, silicon के पास है, क्या student question के लिए है, क्या बच्चो question के लिए है, ओके, एक दो question और कर रहे हैं, फिर session अबर करेंगे, student पढ़ो बच्चो, maximum amount of energy, बच्चो in which reaction, maximum energy required, in which reaction, maximum energy required, yes student, बच्चो in which configuration, maximum energy required, बस चाहत, class 2 minute में end कर रहे हैं, बच्चो, okay, yes बच्चो, तो student इतना answer दो बच्चो, ये दोनों inert gas system है के नहीं, student ये दोनों example, बच्चो inert gas system है, ये और ये बच्चो inert gas system है, student ये inert gas system है, ये बच्चो कौन है, 3S2, 3P6 है, और ये 1S2 है, student inert gas system जब भी होता है, बच्चो inert gas system जब भी होता है, तो IE कैसा होगा बच्चो, inert gas system होगा, तो IE की value abnormally increase होगी, क्या student concept के लिए हुआ, क्या बच्चो एफी inert gas है क्या, बच्चो inert gas system जब भी हो, IE abnormally increase, last question बच्चो, student आपके पास दो सिरीज है, carbon, nitrogen, oxygen, और बच्चो silicon, phosphorus, sulfur, among two series, highest IP किसका है, बच्चों among two series, highest IP, इन चारों में से बच्चों, Yes, student, इतना तो पक्का है बच्चो, carbon और, student इन दोनों में से nitrogen का ज़्यादा, और nitrogen phosphorus group का question है, बच्चो nitrogen phosphorus group का question है, और down the group IE decrease, क्या बच्चो question के लिए हुआ, बच्चो question के लिए हुआ, carbon, nitrogen, oxygen, और बच्चो silicon, phosphorus, sulfur, answer यही है, stable है बच्चो, 2P3, 3P3, अब बच्चो down the group IE decrease, तो maximum answer nitrogen, ओके, चले student, पार थार्ड, student ionization enthalpy की, various application है, जिनको one by one discuss करनी है, बच्चो various application को अपन, one by one discuss करेंगे, पहली application, to find out valence electron, strength किसी atom के पास कितने valence electron है, दूसरा application, metallic character, third application, reactivity, oxidation state, basic strength, और reducing character, यह various application है, और इसमें star application, need के लिए first and बच्चो फाइफ, first and fifth property star, बच्चो जो property star है न, वो आपको अच्छी तरह से आना चाहिए बच्चो, जो property star है, वो अच्छी तरह से आना चाहिए, तो पहली property start कर रहे हैं बच्चो, to find out valence electron, कैसे student valence electron को find out करें, सर आयोनिक किस्टल क्या होते हैं, यस, फरान आयोनिक किस्टल chemical bonding में बताएंगे, ओके, chemical bonding में अगर किसी solid के component ions होते हैं, उनको आयोनिक किस्टल कहते हैं, ओके, chemical bonding में, चलो बच्चो अप्लिकेशन स्टार्ट कर रहे हैं, to find out valence electron, एक बात बताओं बच्चो, successive IE, student IE increases, बच्चो इतना तो पक्का है, IE increases abnormally, क्या बच्चो IE की value कभी-कभी abnormally increase होती है, बच्चो increase तो होती है, IE increases abnormally, when electron lost from, lost from stable inert gas configuration, बच्चो IE increases abnormally, when electron lost from stable inert gas configuration, student जब inert gas configuration होगा न, तब बच्चो abnormally increase होगा, yes, I know, पूरा IOC करेंगे, थोड़ा wait करो, coordination compound कब start होगा, बच्चो ऐसे comment करेंगे न, तो possible नहीं है, आपको complete IOC यहां cover करेंगे, आप थोड़ा wait and watch, ओके, चले, चले बच्चो, yes, student, चले बच्चो, IE increases abnormally, बच्चो increase तो होता है, abnormally तब होगा, यह value बच्चो मैंने लिखा 5, यह 10, यह 100, यह क्या, 150, यह 160, dash dash, क्या बच्चो, IE की value यह given है, क्या student यह IE की value given है, तो क्या बच्चो, अपन बात कर सकते हैं, student मुझे answer दो, यह successive value है, क्या कहीं value abnormally increase हुई, बच्चो, यह IE 1, IE 2, IE 3, क्या कहीं successive IE, बच्चो, abnormally increase हुआ, क्या बच्चो, successive IE, abnormally increase हुआ, बच्चो, 5 से 10 तो regular है, बच्चो, 5 से 10 तो regular है, 10 से 100 abnormally increase है, बच्चो, 10 से 100 abnormally increase इस पेंट जिस समय abnormally increase बच्चो यहाँ abnormally increase हो गया तो आप रुप जाओ बच्चो जहाँ abnormally increase यहाँ रुप गए यह value 2 है यह 2 value है तो valence electron कितने है बच्चो यह value 2 तो valence electron 2 बच्चो concept के लिए है बच्चो यह successive I abnormally increase 5 के बाद में बच्चो 10 10 से 100 जिस समय abnormally increase यहाँ abnormally increase रुप जाओ यह value दो बच्चो value दो valence electron 2 value 2 valence electron 2 अब बच्चो मुझे बताओ एक element मैं ले रहा हूं magnesium क्या student magnesium का formula यह है क्या student concept के लिए magnesium का formula यह है क्या magnesium के outer electron 2 है क्या बच्चो magnesium के outer electron 2 है magnesium के outer electron कितने 2 है तो student यह answer क्या हुआ magnesium अब एक बात बताइए इन दो electron को बाहर निकालो क्या बच्चो यहाँ 5 लगा यहाँ 10 लगा अब मैं electron को loss करूँगा क्या abnormally increase होगा बच्चो अभी तो I1 I2 अब यह दो electron जाने के बाद में inert gas system है क्या student concept के लिए बच्चो जैसे यह दो electron loss होगे inert gas system है तो value कैसा होगा बच्चो जब भी inert gas system है तो IE का value abnormally increase बच्चो अब जो value आएगी वो 100 आ गया student concept के लिए हुआ यह सर offline class start हुआ है train है cancel हुई दो बार अरे unsoul कोई बात नहीं कल आके attend कर लेना कल आके attend कर लेना वच्चो ओके यह सब च्चो कल आके attend कर लेना सर R metallic MN और F E का बराबर क्यों है अरे student metallic metallic radius F E C O N I सर कल की class सर कल class नहीं हुई थी नहीं हुआ था चार class का बच्चो आप सारदा सर telegram channel जोइन करो बच्चो आप सारदा सर telegram channel जोइन करें वा मेरी सारी class का notification आएगा बच्चो सारदा सर telegram channel को join करें वा मेरी सारी class का notification आएगा ओके चले बच्चो अब जो start हुआ है ना बच्चो उसको पढ़िए अब इस topic को पढ़िए बच्चो अब student ये system inert gas है value abnormally increase होगा अब बच्चो मैं एक question दे रहा हूँ 5, 10, 15, 20, 120, 130 और 145-- बच्चो पोल दे रहा हूँ then element क्या student इस तरह के question कर लोगे क्या बच्चो इस तरह के question कर लोगे ये IE की value है बच्चो ये IE की value given है element कौन sodium number 2 calcium number 3 silicon number 4 aluminium student एक बात याद रख लो बच्चो बच्चो एक बात याद रख लो successive IE increase हो रहा है क्या कहीं बच्चो abnormally increase 5, 10, 15, 20 बच्चो ये तो थोड़ा थोड़ा increase हो रहा है 5, 10, 15, 20 थोड़ा थोड़ा 20 के बाद में 120 क्या बच्चो 20 से 120 abnormally increase बच्चो यह abnormally increase अब ये value कितनी है value check करो बच्चो 1, 2, 3, 4 value 4 तो valence electron 4 अब बच्चो chat box में answer दो 4 valence electron किसके होंगे ये तो गलत है बच्चो ये तो ns1 है और ये ns2 है ये भी गलत हुआ अब बच्चो aluminium ns2 np1 क्या student concept के लिए अब बच्चो रही बात समझने की silicon 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p2 क्या student answer दो क्या silicon के outer electron 4 है के नहीं क्या बच्चो silicon के ये outer electron 4 है तो बच्चो silicon के outer electron 4 है तो इस question का answer silicon अब इस बच्चो को समझना बच्चो ये 4 electron निकाले 5, 10, 15, 20 क्या अब ये system inert gas है बच्चो ये inert gas system है inert gas system है तो ये value abnormally increased बच्चो concept के लिए बच्चो एक बात याद रखो जब कभी inert gas system होता है तो successive आई abnormally increased ईशा, मनीश, निशान everyone बच्चो concept के लिए हुआ जब कभी inert gas system होता है तो बच्चो value ये 4 electron जाने के बाद में inert gas system है value abnormally increased अब इस बच्चो एक अच्छा question है if IER if IER 5 75, 80 90, 105 बच्चो अब question का answer देना तुमसे silly mistake होगी बच्चो element कौन है student ये value question में given है element कौन है number 1 LI, number 2 MG, number 3 NA, number 4 1 and third student IE की value question में given है बच्चो आई की value question में given है element कौन है ये नवनीत ने correct answer दिया प्रभजोद ने lithium दिया बच्चो ये question very important इस question को समझना बच्चो इस question को समझना ये 5 है, ये 75 है, ये 80 है 5 से 75 abnormally increase बच्चो यही abnormally increase तो valence electron कितने होंगे 1 1 valence electron तो student ये answer रोंग lithium NS1 sodium भी NS1 बच्चो है तो no NS1 बच्चो इस question का answer only sodium है बच्चो answer 4 नहीं है only sodium है student इस question का answer only sodium है actually बच्चो ये lithium है 1S2, 2S1 बच्चो लीथियम है क्या ये IE1, IE2, IE3, IE4, IE5 क्या बच्चो अर्पित एकनट चीज को समझा कर अर्पित मुझे answer दे अपढ़ना answer दो ये lithium है 1S2, 2S1 IE1, IE2, IE3, IE4, IE5 ये क्या बच्चो लीथियम जो है क्या इसका IE4 possible yes के no क्या बच्चो लीथियम का IE4, IE5 ये IE1, IE2, IE3, IE4, IE5 बच्चो अब तो concept के लिए हुआ बच्चो लीथियम इस question का answer only sodium बच्चो इस question का answer only sodium क्योंकि लीथियम के पास 3 electron है बच्चो लीथियम के पास 3 electron है तो इसका IE1, IE2, IE3, IE4, IE5, IE6 of lithium not possible इस question का answer only sodium बच्चो इस question का answer only sodium तो बच्चो एक application अपने डिसकस किया अब बच्चो नमबर टू application डिसकस कर रहे है down the group metallic character बच्चो increase होगा और दूसरी बात बच्चो metallic character का मतलब होता है readily lose electron बच्चो readily कौन lose करेगा क्या student इसका size large है के नहीं बच्चो down the group size large है readily electron lose करेगा तो metallic character increases down the group not only ये by the way बच्चो मैं ये group लेता हूँ student concept के लिए हुआ बच्चो by the way मैं ये group लेता हूँ मैं ये लूँ या ये down the group बच्चो metallic character क्या होगा increase अब एक question पोच रहा हूँ student सुनना which configuration बच्चो which configuration so maximum metallic character which configuration so maximum metallic character sir आज मैं class नहीं कर सकती मुझे अरे भाईया कोई बात नहीं न अंसा रही कोई problem नहीं ओके ये बच्चो चले student ये बच्चो चले student which configuration so maximum metallic character number one helium 2S1 number two genome 6S1 number third बच्चो helium 2S2 और number four number four बच्चो genon 6S1 yes बच्चो MN और FE के बारे में question होता है किया अरे नहीं आता है creation basic चीज़ा समझो बच्चो which configuration so maximum metallic character बच्चो कौन से configuration में metallic character maximum है yes student तो student इस तरह के question जब भी हो बच्चो इस तरह के question जब भी हो आप ये find out नहीं करें कि ये lithium है ये beryllium है ये boron है बच्चो question solve करते समय आपको ये नहीं लिखना है ये lithium ये sodium ये sodium ये वो ओके अब बच्चो मुझे बताओ एक मेरे पास 2s1 है एक मेरे पास 6s1 है एक 2s2 है दूसरा 6s2 है क्या student ये down the group है के नहीं बच्चो ये down the group है बच्चो concept के लिए हुआ बच्चो 2s1, 3s1, 6s1 डउन दा ग्रूप है ये भी down the group है बच्चो answer दो इन metal की size कैसी है बच्चो ये down the group है इन metal की large size है और along the period size क्या होता है बच्चो along the period size क्या होता है decrease क्या ये और largest size का है के नहीं बच्चो along the period size decrease ये और largest size का है बच्चो size largest है readily electron lose करेगा readily lose electron बच्चो question के लिए हुआ बच्चो question के लिए हुआ question की approach समझ में आ गई क्या student इस question को करते समय ये find out करने का जरूवत है बच्चो ये find out करना ये lithium है ये cgm है ये barium है no ओके चले बच्चो next application अपन डिसकस करेंगे metallic character के बाद में बच्चो अपने पास application reactivity बच्चो बताओ reactivity क्या होती है आप लोगों ने सुना बच्चो alkaline metal कैसे होते है बच्चो chat box में answer दो alkaline metal alkaline metal बच्चो alkaline metal highly reactive alkaline metal highly reactive due to low IE due to low IE बच्चो alkaline metal highly reactive है आपको याद होगा बच्चो sodium potassium immediate catch fire बच्चो sodium potassium immediate catch fire yes बच्चो sodium potassium immediate catch fire क्या बच्चो sodium potassium captain open air क्या बच्चो sodium potassium captain open air No, sodium, potassium, captain, kerosene, petrol Bacchon, sodium, potassium, captain, kerosene, petrol They are highly reactive, okay चले है Bacchon तो alkali metal are highly reactive due to low IE Therefore, store in, Bacchon, का रखोगे? Therefore, store in kerosene Kerosene नहीं हो, तो Bacchon, का रखोगे? Petrol में Kerosene नहीं हो, तो Bacchon, का रखोगे? Petrol में, okay अब student answer दो, sodium, magnesium, iron Bacchon, बताओ, इसमें से least reactive कौन है? Bacchon, sodium, magnesium, iron इसमें से least reactive कौन है? Student, least reactive कौन है? Sodium, magnesium, iron इसमें से least reactive, okay काफी बच्चों ने correct answer दिया Bacchon, मुझे बताओ D-block के compare में more reactive कौन होते हैं? Bacchon, D-block के compare में more reactive S-block Second A के compare में first A Student, ये सारे metal है Bacchon, आप लोगों ने सुना Metal की एक unique property होती है Bacchon, metal water के साथ hydrogen gas देते है Student, metal water के साथ hydrogen gas देते है क्या all these metal liberate hydrogen with cold water? Bacchon, ये metal है Metal water के साथ hydrogen gas Yes, या cold water या बच्चो, hot water और या steam क्या student concept के लिए Bacchon, या cold water या hot water या steam Student, ये metal है बच्चो, ये metal है Metal water के साथ hydrogen देते है Student, ये alkaline metal highly reactive है Bacchon, या तो cold water चाहिए क्या बच्चो, iron को भी cold water? क्या all metal react with cold water? क्या बच्चो, all metal react with cold water? No, बच्चो, जो more reactive है उन्हें cold water चाहिए अब student, एक answer दो Lithium, sodium, potassium, rubidium, cgm Student, ये सारे metal cold water से react कर रहे है बच्चो, react तो सारे कर रहे है बट क्या speed of reaction बच्चो, ये कैसे reaction करता है explosive करते है बच्चो, ये vigorous करता है और ये gentle reaction करते है बच्चो, concept clear हुआ All these metal react with cold water but speed of reaction but speed change है बच्चो एक normal करता है एक vigorous, एक explosive बच्चो, question clear चलो student answer दो B, M, G, C, A, S, R, B, A student ये second day group है बच्चो, यह cold water चाहिए यह hot water चाहिए और यह steam चाहिए क्या student concept clear हुआ बच्चो, down the group जा रहे हो down the group गए I low, तो reactivity increase क्या ये कहना correct है क्या बच्चो, ये कहना correct है reactivity of S block metal increases down the group बच्चो, reactivity of S block metal increases down the group down the group बच्चो, reactivity increase होगी down the group reactivity बच्चो, increase होगी because IE decrease हुआ IE decrease, therefore reactivity increase, okay चले बच्चो अब आगे अबन बढ़ते हैं बच्चो, number to find out stable OS student chemistry में कौन सी OS stable होती है कैसे find out करें बच्चो student मुझे एक answer दो ये mg है mg convert into mg plus mg plus convert into mg plus 2 बच्चो ये फिक्स नहीं है अमेद ये फिक्स नहीं है कि सारे second है student अभी just basic समझो अब बच्चो मुझे answer दो ये value 5 है ये value 7 7.5 है और ये value मैंने 15 रखा क्या बच्चो यहां का difference कितना है बच्चो यहां का difference कितना है क्या student ये value delta IP बच्चो जब delta IP if delta IP less than 11 or equal to 11 electron volt 11 electron volt then higher OS stable higher OS stable बच्चो ड़ल्टा IP का value अगर less than 11 है student ये 7.5 ये 15 delta IP बच्चो एक तरह से 8 electron volt तो student कौन stable होगा बच्चो आंसर दो सर ये data बच्चो ये value question में given देंगे बच्चो value नहीं आ तकना है value question में given देंगे magnesium का IE1 ये IE2 ये अब बच्चो मुझे बताओ ये value less than 11 है delta IP 8 so higher OS higher OS कौन है higher OS बच्चो इन दो में से higher कौन है mg plus 2 stable बच्चो इन दो में से higher कौन है mg plus 2 stable बच्चो अब मुझे बताओ बच्चो ये value 150 क्यों नहीं हुआ बच्चो कोई बच्चा मुझे answer देगा ये value increase तो हुआ but 150 क्यों नहीं हुआ बच्चो 150 क्यों नहीं हुआ yes बच्चो क्या student ये system inert gas है बच्चो अगर ये inert gas होता तो value abnormally increase होता बच्चो अगर ये inert gas होता, तो value abnormally increase होता, क्या बच्चो abnormally increase, yes कै नो, क्या बच्चो abnormally increase, yes कै नो, बच्चो abnormally increase, yes कै नो, no, okay. अब एक बात सुनना, if delta ip greater than 16 electron volt, then lower os stable, lower os stable, बच्चो delta ip का value, अगर 16 से बहुत ज़्यादा आता है, ये lithium है, ये lithium plus, ये lithium plus है, ये lithium plus 2, बच्चो concept clear, आपको value नहीं रटना है, बच्चो value question में आएगा, ये 5 है, ये 45 है बच्चो, ये 75 लिख दिया, मैंने कुछ भी लिख दिया, बच्चो, 75, अब instrument answer दो, ये delta ip कितना आ गया, बच्चो delta ip approximate 70 electron volt, क्या बच्चो ये delta ip greater than 16 है के नहीं, delta ip ये, so lower os, lower os, li plus stable, so lower os, li plus stable, बच्चो बात clear हुई, बच्चो बात clear हुई, lower os, li plus stable, अब instrument ये value मेंने 75 क्यों लिखा, बच्चो अब आपको reason आना चाहिए, ये 5 है, ये 75 क्यों लिखा, क्योंकि student ये inert gas system है, बच्चो ये 1S2 inert gas system, जब कभी बच्चों inert gas system होगा, तो value abnormally increase होगा, बच्चो concept clear हुआ, बच्चो concept clear हुआ, इस्ट्वेंट मैं चाहता तो ये value है न, क्या student ये value मैं ऐसी कर दू, क्या बच्चो ये value मैंने 5 रखी है, ये value 5 रखा है, ये value student अपनने 5 रखा है, क्या ये value 10 रख दू, क्या बच्चों मैं 10 रख सकता हूँ, ये 5 है, ये 10 रख सकता हूँ, no, inert gas system है, तो बच्चों ये value मैंने 75 रख दिया, बच्चों abnormally increase किया, जब कभी value बच्चों abnormally increase हो, अब ये difference क्या है, बच्चों question के लिए value question में given होगा, अब strength ये 75 क्यों है, inert gas system है, जब कभी chemistry में inert gas system, IE की value abnormally increase, बच्चों star application नीट के लिए, बच्चों ये application नीट की star application है, basic strength, बच्चों basic strength of oxide और hydroxide, अब strength answer दो, Li2O, Na2O, K2O, RB2O, CS2O, बच्चों chat box में इतना बताओ, क्या ये oxide basic है, बच्चों lithium, sodium, metal है, metal के oxide basic है, LiOH, NaOH, KOH, yes बच्चों, बच्चों concept के लिए, बच्चों concept के लिए, ok, ok, अब strength मुझे answer दो, ये oxide है, ये hydroxide है, बच्चों मैं oxide लूँ या hydroxide, basic strength inversely proportional to IE, क्या strength down the group गए, IE decrease, बच्चों IE decrease, तो basic strength increase, बच्चों concept के लिए, बच्चों जितना IE low होगा, down the group IE low होगा, तो बच्चों basic character क्या हुआ, increase हुआ, IE low, basic nature increase हुआ, ok, इस्ट्रेंट मुझे एक बात बताओ, बच्चों base क्या करता है, ये NaOH है, इसको पानी में डालोगे क्या बनेगा, बच्चों ये base है, पानी में डाला तो Na plus, OH minus, अब बच्चों CS OH लिया, इसको भी पानी में डाला, CS plus, OH minus, अब इस्ट्रेंट एक आंसर दो, CGM का IE low है, बच्चों जितना IE low होगा, तभी तो CGM electron readily lose करेगा, बच्चों electron readily कौन lose करेगा, sodium के CGM, बच्चों sodium के CGM, electron readily कौन lose करेगा, बच्चों CGM, जल्दी से lose करेगा, बच्चों CGM का IE low, basic nature high, बच्चों CGM का IE low, basic nature high, बच्चों concept के लिए, और पूरी chemistry का strongest base, क्या बच्चों पूरी chemistry का strongest base, CGM, बच्चों CS, OH, strongest base of chemistry, बच्चों concept के लिए, क्या पूरी chemistry में minimum IE, CGM का है के नहीं, बच्चों IE minimum, basic nature maximum, बच्चों concept के लिए हुआ, बच्चों concept clear हुआ, I minimum, basic nature बच्चों maximum, एक मिनाट student, yes student, चलिए, अब student मुझे एक answer दो, student ये मेरे पास LIOH है, ये NAOH, ये KOH, ये RBOH और ये CSOH, ओके, अब student मैं इसकी जगह second group ले रहा हूँ, बच्चों बात clear हुई, ये मैंने कौन सा group लिया, second group लिया, ओके, student एक very important, बच्चों ये first group है, ये कौन सा group है, first day, ये second day, बच्चों फस्टे हो ये second day, क्या student answer पे कोई फरक पड़ेगा क्या, सर, प्लस में इतना नहीं पढ़ाते हैं, अरे बच्चों प्लस माइनस दोनों जगह सेम पढ़ाते हैं, अरे chemistry express, प्लस हो या माइनस हो, या online हो या offline हो या YouTube हो, बच्चों प्लस, माइनस, online, YouTube, सब जगह बच्चों equal, no difference, no difference, ओके, चले है बच्चों, या स्टुडेंट, अब स्टुडेंट डाउन दा ग्रूप जा रहे हो, बच्चों डाउन दा ग्रूप गए, I decrease हो, इस्टुएंट ये ग्रूप फर्स्टे है, ये ग्रूप सेकींडे है, बच्चों ग्रूप फर्स्टे हो, या सेकींडे, डाउन दा ग्रूप बेसिक स्ट इंक्रीज हुआ, बच्चों के लिए, बच्चों के लिए, ओके, यास बच्चों, बच्चों डाउन ता ग्रूप जाते हो, यह फस्टे ग्रूप है, यह सकींडे ग्रूप है, बच्चों फस्टे हो या सकींडे, आंसर पे कोई अफेट नहीं, बच्चों एक आंसर दो, बेस साइड बच्चों S block और D block एक C O हो है एक F P O है बच्चों बताओ more basic कौन होंगे बच्चों more basic कौन होंगे बच्चों more basic कौन है head strength more basic इदर गए हो बच्चों along the period गए हो IE increase हुआ बच्चों IE increase basic strength decrease बच्चों कोश्चन के लिए है है बच्चों कोश्चन के लिए chemistry में S block oxide more basic है बच्चों chemistry में S block oxide more basic है as compared to D block अब बच्चों मुझे answer दो K2O, CAO, TIO और FEO और बच्चों मेरे पास एक CS2 है क्या student इसकी basic strength का order बता दोगे क्या बच्चों इसकी basic strength का order अब student answer दो ये कौन है D block बच्चों D block के compare में बढ़िया कौन बच्चों ये D block बढ़िया S block second day के first day और first day में बच्चों CGM बच्चों concept clear हुआ क्या बच्चों मेरे बात बताओ बच्चों ये question period का है के नहीं बच्चों ये titanium happy period है बच्चों ये period है ओके बच्चों question clear हुआ बच्चों concept approach clear हुई chemistry के बढ़िया oxide कौन S block S block में भी बच्चों second day के first day बच्चों S block में भी बढ़िया कौन second day के first day first day में K2O के CS2O बच्चों K2O के CS2O CS2O बच्चों अब एक neat का PYQ बच्चों neat का PYQ बच्चों answer दो more basic कौन है बच्चों more basic कौन है बच्चों more basic कौन है ये neat का question है बच्चों ये neat का question है more basic yes बच्चों scandium, titanium, vanadium, chromium क्या बच्चों ये question period का है बच्चों ये question period का है और along the period I increase, बच्चो along the period I increase, basic strength decrease, क्या बच्चो question के लिए हुआ, बच्चो ये नीट का PYQ, SCO, TIO, VO, ये, ओके, अब बच्चो एक answer दो, L-A-O-H-O-T-R-A-I-J, और C-O-H-O-T-R-A-I-J, डेस्ट डेस्ट बच्चो, ये भी नीट का question है बच्चो, ये basic strength, क्या बच्चो आपने कभी सुना, Lengthenum, Serium, बच्चो Lengthenoid series किसी को याद है क्या, बच्चो एक बार सभी student, Pritima, Pritima, Nishant, Manis, Amit, Raghvinder, सारे बच्चे session को like करें, और जो भी नए student है, वो सारदा सा Telegram channel जोइन करें, नए बच्चे जो भी है, वो सारदा सा Telegram channel जोइन कर क्लास खतम होते ही बच्चो आपको यह PDF मिल जाएगा, जैसे ही क्लास खतम होते ही बच्चो आपको PDF, ओके, यह Telegram channel, यह PDF भी मिलेगा, और मेरी special class का notification भी आएगा, बच्चो पीडियाप भी मिलेगा, और मेरी special class का notification, ओके, चले बच्चो, very good, अब इस्ट्वेंट आंसर दो lengthenum cerium, क्या यह lengthenoid series है के नहीं, बच्चो इतना तो आप लोगोंने सुना होगा, along the lengthenoid series, side decrease होता है, IE increase, बच्चो IE increase, तो basic strength decrease, बच्चो concept के लिए, बच्चो concept के लिए, LUOH holthrite, बच्चो, LUOH holthrite is weakest base, बच्चो, LUOH holthrite is weakest base, among lengthenoid series, बच्चो, LUOH holthrite is weakest base, क्या student lengthenum 57, बच्चो, lengthenum cerium, dash dash, lutetium, बच्चो, यह दोनों question, नीट के लिए, बच्चो, important है, यह दोनों question बच्चों, नीट के लिए, इम्पोर्टेंट है, lengthenum, cerium, dash dash, lutetium, बच्चो, along the lengthenoid series, size decrease, IE increase, IE increase, तो बच्चो, basic nature decrease, ओके, वैसे student, अब बच्चों मुझे बताओ, यह मेरे पास FPO है, और यह F2O3 है, क्या बच्चों, अब basic nature का order बताओ, बच्चों, student, यहाँ plus 2 है, यहाँ plus 3 है, बच्चों, यहाँ plus 2 है, plus 3 है, यहाँ, student, बच्चों, more basic कौन है, यह तो दोनों basic, more basic कौन है, chat box में reply करो बच्चों, अरे भावी periodic table chapter है, ionization enthalpy, यहाँ, बच्चों, very good, Amit, very good, काफी बच्चों ने correct answer दिया है, FPO more basic, अब बच्चों, एक बात सुनना, basic strength depends on IE, बच्चों, basic strength depends on IE, element same, तब अपन OS देखते है, बच्चों, यहाँ की OS increase है, बच्चों, OS increase, तो basic strength, बच्चों, concept के लिए, बच्चों, concept के लिए, basic strength, बच्चों, basic strength depend on, बच्चों, basic strength depend on IE, बच्चों, basic strength depend on IE, element same, तो OS, सपोच करो, बच्चों, आपको यह point recall नहीं हुआ, बच्चों, मुझे इतना बताओ, इन दो में से small size किसकी है, सपोच करो, बच्चों, आपको यह point याद नहीं आया, इन दो में से small कौन है, बच्चों, इन दो में से small कौन है, यह small size है, P plus 3, बच्चों, अगर यह small size है, तो इसका IE कैसा होगा, बच्चों, यह small size है, तो इसका IE high है, क्या बच्चों concept के लिए हुआ, बच्चों basic strength depends on IE, elements M तो OS, बच्चों आपको यह point याद नहीं आ रहा है, बच्चों यह वाला point याद नहीं आ रहा है, तो student आप मुझे बताओ, इन दो में से small है, बच्चों इन दो में से small है, IE high है, क्या बच्चों question की approach के लिए हुआ, निशान्त, परभजोत, everyone बच्चों, बच्चों, student आप इस तरह से भी question कर सकते हो, अब student एक poll दे रहा, poll बच्चों possible नहीं है, बच्चों, YouTube की class है, student chat box में answer दो, more basic कौन है, बच्चों इसमें से more basic कौन है, बच्चों इसमें से more basic कौन है, student वैसे बच्चों अभी मैंने कहा था, basic strength depends on IE, element same, तो OS, बच्चों answer दो, यहाँ plus 2, यहाँ plus 4, यहाँ plus 7, क्या student इस direction में OS increase हुआ क्या, बच्चों इस direction में OS increase, तो basic strength बच्चों क्या हुआ, decrease हुआ, बच्चों इस direction में OS increase, तो basic strength क्या हुआ, decrease हुआ, ओके, अब सपोर्ट करो बच्चो यह best way नहीं है बच्चो भले answer इससे आया बड़ यह best way नहीं है बच्चो बच्चो best way नहीं है इन तीनों में से क्या student यह वाला example small size का है के नहीं बच्चो last वाला small size है इसका IE क्या है बच्चो इसका IE high है अगर IE high है तो basic nature क्या हो गया बच्चो IE high basic nature लो बच्चो question clear बच्चो question clear हुआ बच्चो question clear हुआ रिशी case रिशी case, कुमावाद, चाहाद यस बच्चो तो student इस case में OS से भी निकाल सकते हो IE से भी तभी तो बच्चो इसकी nature है न change है student आप लोगों ने कभी सुना हो magneege metal है बच्चो magneege metal है बट ये oxide basic है ये emporic है और ये acidic है बच्चो मेरी बात समझे मेरी बात समझे magneege metal है metal के compound base होते है बच्चो metal के compound base होते है बट MN2O7 का nature कैसा है बच्चो MN2O7 का nature acidic हो गया क्योंकि student इसकी OSI हो गई बच्चो OSI basic ने चल लो एक answer दो बच्चो CRO, CR203, CRO3 बच्चो chat box में answer दो more basic कौन है बच्चो more basic कौन है नेलाम, अमेत, निशान बच्चो कोई भी question पूसता हो comment box में reply करे more basic कौन है CRO, yes, very good, Rishi case, very good, very good अब student मुझे बताओ ये plus 2, ये plus 3, plus 6 क्या बच्चो इसकी OSI OSI basic nature लो बच्चो अपन को इससे नहीं करना है क्या student ये वाला small size है बच्चो ये वाला small size है yes, क्या high IE है yes, IE high basic nature low क्या student question की approach के लिए होई बच्चो question की approach के लिए होई बच्चो ये application star basic strength depend on IE बच्चो basic strength depend on IE ओके बच्चो basic strength IE पे depend करता है but element same हो बच्चो जब element same है OS पर अब बच्चो एक answer दो strength chromium metal है क्या बच्चो all these oxide are basic बच्चो chromium metal है क्या all these oxide are basic no बच्चो ये basic है ये emphoteric है और ये वाला क्या हो गया acidic हो गया बच्चो ये क्या हो गया acidic हो गया अब strength एक question पूछ रहा हूं बच्चो basic strength का order बच्चो basic strength का order जड़ेनो केट्वो एनो टू बच्चो बताओ more basic कौन है बच्चो इसमें से more basic कौन है बच्चो chat box में reply करो के जड़ेनो के टूओ एनो टू more basic कौन है very good अर्पिक बच्चो more basic कौन है के टूओ उसके बाद में कौन आएगा बच्चो के टूओ के बाद में कौन आएगा जड़ेनो आएगा फिर आएगा एनो टू क्या student question के लिए बच्चो पहले K2O फिर ये अब student मुझे answer दो ये metal oxide है बच्चो metal का oxide तो basic है और ये जडेन वाला important है और ये acidic है बच्चो एक answer दो अगर किसी का nature acidic है बच्चो अगर nitrogen non-metal है बच्चो nitrogen non-metal है non-metal का oxide acidic है बच्चो अगर ये acidic है तो basic character कैसा होगा बच्चो अगर ये acidic है तो इसका basic character कैसा होगा बच्चो concept clear बच्चो concept clear अगर ये acidic है तो बच्चो इसका basic character low होगा ओके तो बच्चो एक बहुत अच्छा application discuss किया अपने ये अब बच्चों मैं आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ाऊगा बच्चों थोड़ा सा अपन एक्स्ट्रा पढ़ेंगे P-Block and S-Block से related बच्चों एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हो वैसे बच्चों मेरा काम हो गया है बट अपन स्टुडेंट एक्स्ट्रा पढ़ेंगे प पी ब्लॉक से रिलेटेड है, मैटल के ओक्साइड, बच्चों मुझे आंसर दो, मैटल के ओक्साइड क्या होते है, मैटल, क्या बच्चों सोडियम मैटल है, यस, सर पी ब्लॉक पढ़ाद, अरे भाईया, अरपेद, एस, पी, डी, नहीं पढ़ाएंगे, जो मैं पढ़ा रहा हूँ, उसको पहले पढ़ाओ, प्लास बच्चों आपको स्टुडेंट आयो सी परफेट कवर करवाएंगे, अब बच्चों मुझे बताओ, यह सोडियम मैटल है, क्या एफ़ी भी मैटल है, बच्चों मैटल चाहे, एस ब्लोक हो या डी ब्लोक, मैटल के ओक्साइड बेसिक है, बच्चों अगर ओक्साइड बेसिक है, तो हाइड्रोक्साइड भी क्या होंगे, बच्चों मेरी बात समझे, बच्चों कंसर्ट के लिए, जैसा ओक्साइड है, वैसा ही हाइड्रोक्साइड होता है, बच्चो मुझे बताओ ये कौन है बेस है तो इसका hydroxide भी क्या होगा बच्चों concept के लिए बच्चों थोड़ा तो basic चीज़े जानते हो ना money, CEO base है तो hydroxide भी क्या होगा यास बच्चों बच्चों जैसा oxide होता है वैसा ही hydroxide बच्चों जैसा oxide वैसा ही hydroxide दोनों oxide बच्चों basic है बच्चों metal के oxide chemistry में क्या होते है basic होते है metal के oxide बच्चों ये reducing character अभी नहीं पढ़ेंगे अभी बच्चों metal के oxide basic है but in D block in D block oxide क्या बच्चों D block variable OSO करता है भावी सर आप doubt पर ध्यान नहीं देते हो तुमने doubt क्या पूछा था बच्चों metal के oxide क्या होते है अरे भाईया यह concept समझ लो कोई movie नहीं दिखाना है yes student student जो इस पे क्या interesting करे आप मुझे बताओ नो chemistry तो chemistry होगी न chemistry तो chemistry होगी न उसको भी interest करें कोई movie का dialogue है कोई movie का dialogue है जिसको थोड़ा interesting तड़का लगा दें यहाँ पर बच्चों D block oxide क्या student D block variable OSO करता है अब्यास बैच के बारे में information चाहिए थी यस बच्चों चले student बच्चों पाइंट के लिए रुगा लोवर ओएस बच्चों लोवर ओएस है तो ओक्साइड बेसिक इंटर्मीडियेट है M4 तरिक और मेंग्सीमा में S1 बच्चों यह चीज अभी अपनने किया है बच्चों Yes student बच्चों यह चीज अभी अपनने किया है student मुझे एक answer दो MNO, MNO2, MN207 बच्चों MNO, MNO2, MN207 MNO, MNO2, MN207 क्या बच्चों मेग्नीज मेटल है के नहीं बच्चों मेग्नीज मेटल है होने सारे बेसिक थे यहां मैंने बच्चों जनरल स्टेटमेंट लिखाया है यहां student अपनने जनरल स्टेटमेंट लिखा मेटल के उक्साइड क्या होते हैं बच्चों, मैटल के उक्साइड बेसिक होते हैं, यह oxide basic है, यह importeric है, यह acidic है, अब बच्चो आंसर दो, इसमें पानी डालूँगा, क्या बनेगा, बच्चो इसमें पानी डालूँगा, तो क्या बनेगा, not only यह, बच्चो CRO, CRO3, CRO3, क्या बच्चो यह chromium है के नहीं, बच्चो chromium भी metal है, बच्चो एक बात याद अटना, chromium और magneach के case में, बच्चो chromium की 2, 3 और 6, यह दोनो oxide, बच्चो कैसे oxide है, acidic है, बच्चो concept के लिए, बच्चो यह सारे metal है, बट D-block के metal, बच्चो यह दोनो metal higher OS में है, बच्चो chromium और magneach higher OS में है, तो उनका nature कैसा होगा, बच्चो chromium और magneach higher OS में है, तो उनका nature acidic, only sir, बाकी के D-block, no, नवनित कुमार, यह चीज only chromium and magneach के लिए valid है, क्या नवनित chromium and magneach के case में OS बहुत higher आता है, बच्चो chromium और magneach के case में OS है न, बहुत higher आता है, ओके, अब बच्चो बताओ, CRO3 plus water, CRO3 plus water, तो बच्चो एक acid बनता है, chromic acid, और Mn2O7 plus water, बच्चो HMNO4, इसमें concept के लिए हुआ, बच्चो concept के लिए हुआ, D-block oxide, chromium and magneach, बच्चो यह slide, important slide है, बच्चो यह star slide है, chromium and magneach के case में ऐसा हुआ, अब बच्चो एक answer दो, which oxide, बच्चो, question पोच रहा हुँ, which oxide is basic, बच्चो, which oxide is acidic, बच्चो, acidic कौन है, 1, 2, क्या 3, क्या 4, बच्चो, number 1, CRO, number 2, CRO2O3, number 3, यह, number 4, कोई नहीं, बच्चो, chat box में reply करो, which oxide is acidic, बच्चो, acidic कौन है, यह, बच्चो, वैसे, simple सोचो, बच्चो, वैसे, अगर अपन simple सोचे, तो chromium metal है, बच्चो, simple सोचे, तो chromium metal है, metal के oxide basic, answer 4, क्या बच्चो, answer 4 कर दू, क्या बच्चो, answer 4 कर दू, chromium metal है, बच्चो, D block का metal है, क्या बच्चो, यह D block का metal है के नहीं, और यह D block का metal higher OS में है, बच्चो, यह D block का metal higher OS में है, which oxide acidic यह basic, यह importary यह acidic, अब बच्चों answer दो अब student answer देना बच्चों, acidic कौन है बच्चों chat box में answer दो, which oxide acidic, CL2O के CLO2 के CL2O7 बच्चों, which oxide is acidic बच्चों session पूरा attend करना 10 minute और लोंगा बच्चों अब बच्चों मुझे बताओ, यह कौन है student यह chlorine है यह plus one है, यह plus four है यह plus seven है भले student, क्या यह तीनो non-metal है के नहीं बच्चों, यह तीनो non-metal है non-metal oxide बच्चों, non-metal oxide chemistry में कैसे होते हैं, बच्चों, तीनो non-metal है, non-metal के oxide acidic होते हैं बच्चों, बात के लिए हुआ है बच्चों क्लोरीन तो non metal है न अब इस्टुडेंट आंसर दो acidic oxide बच्चों acidic oxide यह स्टुडेंट बच्चों आंसर दो SO2 के SO3 के CRO3 के ओन बच्चों acidic oxide कौन है बच्चों मुझे बताओ यह तो non metal है बच्चों यहां तो कोई problem नहीं non metal oxide क्या होते है बच्चों sulpher तो non metal है चाहे non sulpher का plus 4 दू या plus 6 बच्चों concept के लिए sulpher तो 100% है बच्चों बच्चों sulpher तो 100% है क्या answer बच्चो 5 लगा दू 1 and 2 क्या student answer 5 लगा दू क्या क्या बच्चों chat box में answer दो क्या answer 5 1 and 2 लगा दू क्या आंसर भाई 1 and 2 लगाओं क्या नो एक्चुली बच्च क्रोमियम क्या बच्चो डी ब्लोक का मेटल है के नहीं बच्चो क्रोमियम डी ब्लोक का मेटल है और मैंसीमम ओएस में अब इस्ट्रेंट अपन पढ़ेंगे बच्चो नमबर 2 बात नोन मेटल ओक्साइड बच्चो नोन मेटल ओक्साइड केमिस्ट्री में कैसे होते है नोन मेटल ओक्साइड ऐसीडिक होते है इस्ट्रेंट आंसर दो ये सीयो टू है इसमें पानी डाला क्या बना बच्चो सीयो टू कार्बन नोन मेटल है इसमें पानी डाला तो कार्बोनिक ऐसे बच्चो ऐसो टू में पानी डालोगे क्या बनेगा बच्चो चैट बोक्स में आंसर दो SO2 में पानी डालोगे तो क्या बनेगा Sulfurus के Sulfuric बच्चो SO2 में पानी डालोगे क्या बनेगा Sulfurus के Sulfuric Student ये Sulfur Non-Metal है बट बच्चो ये क्या बना Yes बच्चो Yes बच्चो SO3 में पानी डाला Sulfuric ऐसे बच्चो concept के लिए बच्चों कंसेप्ट के लिए नोन मेटल के ओक्साइड चाहे बच्चों कोई सी भी OS में हो इस प्रेंट यह OS 4 है यह 6 है कोई परग नहीं पड़ेगा अब बच्चों मुझे बताओ CL2O प्लस पानी बच्चों CL2O प्लस पानी क्या बनेगा बच्चों क्लोरीन भी तो नोन मेटल है बच्चों मुझे आंसर दो कार्बन सलफर क्लोरीन क्या कार्बन सलफर क्लोरीन नोन मेटल है के नहीं बच्चों पांच मिनट और लेंगे कार्बन सलफर क्लोरीन नोन मेटल है नोन मेटल के ओक्साइड बच्चों acid液 बच्चो चैट बॉक्स में बताओगे yes very good नमनेट बच्चो यहán chlorine 1 है तो यह aacid भी क्या बनेंगा one OS का बच्चो chlorine 1 है तो acid भी कौन सा बनेंगा one का बच्चो वाग्टर मिलाने पर अब एक answer देना बच्चो CL207 प्लस पानी यह Chlorine 7 है इस्टुदेंट आप लोगों ने सुना बच्चो Chemistry में Chlorine के बहुत सारे Acid होते है HClO, HClO2, HClO3, HClO4 बच्चो Chemistry में Chlorine के Acid होते है यस बच्चो Student कौन सा बनेगा Chatbox में reply करो बच्चो कौन सा Acid बनेगा Very Good Nature HClO4 बच्चो यहाँ 7 तो यहाँ भी 7 ओके, very good बच्चो, oxidation state remains same अब इसको heat कर रहा हूँ P2O5 के साथ बच्चो, यहाँ से water loss हो जाएगा इसको heat करूँगा water loss हो जाएगा तो इस student इस compound को chemistry में कहते हैं बच्चो, enhydride क्या कहते हैं बच्चो enhydride enhydride of per-cloric acid बच्चो, enhydride of per-cloric acid इस student, आपको कुछ भी चीज रटनी नहीं है बच्चो, आपको कुछ भी चीज रटना नहीं है N2O5 plus water बच्चो, पोल दे रहा हूँ इसमें पानी मिलाया तो क्या बनेगा बच्चो HNO2 के HNO3 बच्चो, इसमें पानी मिलाया क्या बनेगा इस student, nitrogen के दो acid सुने होंगे बच्चो, nitrogen के दो acid सुने होंगे and HNO2 और HNO3 HNO2 और HNO3 क्या बनेगा बच्चो ओके, चले बच्चो यहाँ 5 है बच्चो, यहाँ 5 है तो acid भी 5 वाला बनेगा बच्चो, यह 3 वाला गलत बच्चो, यह right बच्चो, concept clear अब मैं इसको heat कर रहा हूं बच्चो P4O10 के साथ water loss हुआ बच्चो, इस compound को chemistry में कहते N-hydride of बच्चो, N-hydride of nitric acid बच्चो, N-hydride of nitric acid बच्चो, concept clear हुआ बच्चो, concept clear हुआ this is N-hydride of nitric acid by the way, यह लेता हूं बच्चो, अब chat box में answer दो, यह लेता हूं तो यहाँ पर acid बनेगा बच्चो HNO2 और इसको भी heat करों तो this is N-hydride of nitrous acid बच्चो, this is N-hydride of nitrous acid क्या student, यह statement correct है क्या बच्चो, N-2O3 N-2O5 N-2O3, N-2O5 are N-hydride of nitrous acid and nitric acid respectively, बच्चो, N-2O3 and N-2O5 are N-hydride of nitrous acid and nitric acid respectively, ओके very good, very good बच्चो, एक बहुत अच्छा N-O2 plus water बच्चो, N-O2 में nitrogen 4 है, क्या nitrogen का 4 का कोई acid है बच्चो, nitrogen का 4 का कोई acid नहीं है, बच्चो nitrogen 4 है, 4 का कोई acid नहीं है, तो बच्चो एक higher का बनेगा, एक lower का बनेगा, अब इसको मैं heat करू, P2O5 के साथ, वापिस यह बनेगा, तो बच्चो, chemistry में बहुत बहुत बार आता, NO2 and N2O4 are mix anhydride, क्या बच्चो, यह word clear हुआ क्या, क्या बच्चो, NO2 and N2O4 are mix anhydride, star word है बच्चो, क्योंकि student यहाँ 4 है, तो 4 का कोई acid नहीं है, बच्चो 4 का कोई acid नहीं है, अब student voice आ रही है, बच्चों voice आ रही है, एक second student voice के लिए, ओके, चले बच्चों, थोड़ा सा student, अपन back चले गए, बच्चों, आगे slide खतम हो गया था, sir आप doubt के लिए, अरे क्या doubt है, comment box में लिखोगे तो doubt बताऊंगा न, comment box में लिखोगे तो doubt बताएंगे न, yes बच्चों, okay, yes student, yes बच्चों, चले बच्चों, एक थोड़ा सा neutral oxide यहां cover करते हैं, student इस slide के ओपर बच्चों, मैं आपको neutral oxide बताता हूँ, sir, आपने कुछ, yes बच्चों, चले student, बच्चों, next time पे अपन MCQ प्रैक्टिस सेशन भी लेंगे, periodic table का, और बच्चों, अभी अपन neutral oxide को clear करते हैं, दो मिनाट और हैं, okay, चले बच्चों, चले यह student, just ignore बच्चों, बिल्कुल सिवानगी, unnecessary दो चार बच्चे होते हैं, जिनको पढ़ना नहीं है, yes बच्चों, neutral oxide की बात करें, बच्चों, chemistry में neutral oxide क्या है, CO, N2O, NO, बच्चों, यह neutral oxide है, इनका litmus के उपर, student ध्यान आया बच्चों, carbon non-metal है, बच्चों, यह non-metal है, फिर भी यह oxide neutral है, they are insoluble in water, बच्चों, they are insoluble in water, and no effect on litmus, 3 oxide are neutral, अब student अपन एक छोटी सी चीज पढ़ेंगे, बच्चों, amphoteric oxide, क्या होते हैं, student amphoteric oxide, वर्ड सुना हैं, बच्चों, जो amphoteric होता है, बच्चों, जो amphoteric होते हैं, they react with acid as well as base, S block का single amphoteric है, बच्चों, S block का single amphoteric कौन है, BEO, बच्चों, S block में single oxide, जो amphoteric है, वो BEO है, बच्चों, BEO है, तो क्या diagonally placed, AL2O3 होगा क्या, बच्चों, BEO और AL, diagonal relationship है, BEO, AL2O3, इसके साथ साथ, बच्चों, JNO, SNO, SNO2, और PBO, PBO2, बच्चों, SNO, SNO2, PBO, PBO2, यह oxide, बच्चों, amphoteric है, प्रतिमा, ठीक है, color मेंने change कर लिया, बच्चों, यह BEO, AL2O3, यह amphoteric है, अब एक very important बच्चों, their hydroxide are also, बच्चों, their hydroxide are also amphoteric, अगर oxide amphoteric है, बच्चों, oxide amphoteric है, their hydroxide are also amphoteric, बच्चों, their hydroxide are also amphoteric, अब बच्चों, मुझे बताओ, यह amphoteric है, इसके अंदर मैंने पानी डाला, तो ZNOH whole twice बना, बच्चों, यह दोनों की nature कैसी होगी, बच्चों, concept के लिए, अगर oxide amphoteric है, then hydroxide is also amphoteric, बच्चों, oxide amphoteric है, then hydroxide is also amphoteric, एक इस्टुएंट बात बताओ बच्चों, along the period, बच्चों, यह line important, along the period, oxide change from, बच्चों, along the period, oxide change from, basic to acidic, क्या इस्टुएंट, यह statement के लिएर हुआ क्या, बच्चों, answer दो, Li2O, Beo, B2O3, CO2, N2O5, क्या इस्टुएंट, along the period, oxide change हुए क्या, बच्चों, इधर जा रहे हो, क्या इस्टुएंट, इधर non-metal है के नहीं, बच्चों, इधर यह basic है, यह amphoteric है, और बच्चों, boron, carbon, nitrogen, non-metal है, बच्चों, concept के लिए, बच्चों, यह statement, neat में, बहुत बच्चों, along the period, बच्चों, along the period, oxide change from, basic to acidic, यह इस बच्चों, चले ए, स्टुएंट, अब स्टुएंट में, इसकी जगह, Na2O, MGO, Al2O3, SiO2, P2O5, SO3, और CL2O7, बच्चों, concept के लिए, इस्टुएंट, इस इस सेकिंड प्रियर्ड, बच्चों, यह सेकिंड प्रियर्ड है, और यह थर्ड प्रियर्ड है, इस्टुएंट, इस, बच्चों, सेकिंड और या थर्ड, along the period, oxide का नीचर क्या होगा, along the period, बच्चों, oxide change from basic to acidic, ओके, चले बच्चों, अब एक very important statement, और रह गया था, बच्चों, down the group, इस्टुएंट, नए बच्चे जो भी है, यह सार्दा सा, टेलीग्राम चैनल, जोइन करें, जिसमें मैं आपको, PDF सेर कर दूँगा, बच्चों, क्लास खतम होते ही, आपको PDF सेर कर देंगे, ओके, चले बच्चों, down the group, एक मिनट और, down the group, oxide, oxide, change from, change from, acidic to basic, बच्चों, down the group, oxide, change from, acidic to basic, निशान्त, एक मिनट में, क्लास अवर कर रहे हैं, यह B2O3, AL2O3, GA2O3, IN2O3, और TL2O3, बच्चों, answer दो, top वाला oxide कैसा है, बच्चों, जो oxide top में है, वो कैसे है, बच्चों, जो oxide top में है, बच्चों, जो oxide top में है, वो basic, यह दोनों, emphotoric, और बच्चों, यह दोनों basic, क्या बच्चों कंसेप्ट के लिए बच्चों कंसेप्ट के लिए एलोंग दा प्रियर्ड ओक्साइड जैंज फ्रॉम बेसिक टू ऐसे डिक बच्चों उपर में सॉरी इस्ट्वेंट यह उपर एसे डिखना था अब इस्ट्वेंट मैंने यह लिया बच्चों N2O3, P2O3, AS2 B2O3, SB203 और BI203 बच्चों आंसर दो यह स्टुडेंट एस ब्लोक में नहीं होगा बिल्कुल नवनीत एस ब्लोक में नहीं होगा नवनीत एस ब्लोक में सारे एलिमेंट मैटल है नवनीत एस ब्लोक में सारे एलिमेंट मैटल है वाँ चेंज नहीं होगा नवनीत कंसर्ट के लिए, नवनीत कंसर्ट के लिए, एस ब्लोक के सारे element metal है, वाप नहीं होगा, बच्चों P ब्लोक में very good नवनीत, P ब्लोक में बच्चों metal, non-metal दोनों है, अब इस्ट्वेंट ये टॉप पे है, बच्चों टॉप वाले acid, ये वाले empoteric और BI वाले basic, बच् में बच्चों statement आता है, down the group, बच्चों down the group, oxide change from acidic to basic, बच्चों answer देना, CO2, SiO2, GeO2, SnO2, PbO2, बच्चों very very important, Sn और Pb bottom में है, बच्चों Sn और Pb bottom में है, क्या दे आर, बच्चों basic, yes के no, बच्चों Sn और Pb bottom में है, क्या they are basic, yes के no, बच्चों ये bottom base, ये bottom base, बच्चों always empoteric, Sn और Pb student always empoteric,